नमस्कार, स्वागत है आपका R9 TV पर। दिन की बड़ी बहस लेकर हाजिर हूं मैं श्वेता भट्टाचार्य। कमिश्नर सिस्टम से बदलेगी पुलिस? जी हां, आज ये सवाल इसलिए क्योंकि खबर है कि बहुत जल्द UP के दो बड़े शहर noida और lucknow में कमिश्नरी सिस्टम लागू हो सकता है। इसमें कोई दो राय नहीं कि कमिश्नरी सिस्टम में काम बेहतर तरीके से होता है। तो क्या अब ये मान लिया जाए कि कमिश्नर सिस्टम से पुलिस की छवि बदलने वाली है? आज इसी मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले इस रिपोर्ट पर नजर डालिए।
UP की कानून व्यवस्था पर जब सवाल भारी पड़ने लगे तो प्रदेश की योगी सरकार ने नई तैयारियां की। UP की राजधानी lucknow और दिल्ली से सटे noida में अब कमिश्नर प्रणाली लागू करने की तैयारी हो गई है। कमिश्नरी सिस्टम लागू करने के पीछे दावा है कि प्रदेश की सुरक्षा व्यवस्था दुरुस्त होगी।
सरकार जनहित को सोचकर ही फैसले लेती है, माननीय योगी जी की सरकार। तो अगर कोई जनहित की बात होगी तो तदनुसार सरकार कार्रवाई करेगी। अभी इस बारे में कोई निर्णय नहीं हुआ है।
अगर lucknow और noida के अंदर ये सिस्टम बदल के सारे इख्तियारात policecommissioner को दे देंगे तो इसका अंदाजा करना मुश्किल होगा कि आने वाले वक्त में लोगों को कितनी परेशानियां हो जाएंगी। पुलिस की ताकत बढ़ जाएगी, पुलिस के इख्तियारात बढ़ जाएंगे और उसका ये नतीजा होगा कि उत्तर प्रदेश की जनता को भुगतना पड़ेगा।
विपक्ष के विरोध के बीच भी सरकार UP और noida में कमिश्नर सिस्टम लागू करने की तैयारी कर रही है और इस बात की तस्दीक करते हुए UP के डीजीपी ओपी सिंह ने भी साफ कर दिया कि सरकार की तरफ से इशारा मिलने के साथ ही lucknow और noida में कमिश्नर प्रणाली लागू कर दी जाएगी।
lucknow और noida में पुलिस कमिश्नरेट बनाने की चर्चा हो रही है। अब उस पर मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता, उस पर विचार हो रहा है। अब सरकार जो चाहेगी वो उचित समय पर उचित कदम उठाएगी।
कानून व्यवस्था के नाम पर विरोधी लगातार UP सरकार पर सवाल उठाते रहे हैं। कई बार कानून व्यवस्था के बहाने UP सरकार विरोधियों के निशाने पर आती रही है। अब UP में कानून व्यवस्था को मजबूत के नाम पर commissionersystem लागू करने से पुलिस की पावर तो बढ़ जाएगी, लेकिन उसका अपराधियों पर कितना असर पड़ेगा ये वक्त ही बताएगा। Amit Dubey, R nine TV, Delhi.
और कुछ आर नाइन टीवी के सवाल हैं, क्या कमिश्नर सिस्टम से हालात जो हैं वो सुधरेंगे? कमिश्नर सिस्टम से अपराध पर क्या लगाम लगेगी? पावर के गलत इस्तेमाल से कैसे रोकेंगे पुलिसकर्मियों को? कमिश्नर सिस्टम भ्रष्टाचार कम करने में कैसे मदद करेगा? कमिश्नर सिस्टम से UP पुलिस की छवि में क्या बदलाव आएगी या UP पुलिस की छवि क्या पूरी तरह से बदल जाएगी? क्योंकि खासकर अगर हम बात कर ले तो UP में जब भी कोई घटना देखने को मिलती है, UP पुलिस की छवि अच्छी नहीं मानी जाती है, लेकिन पूरी कोशिश भी एक तरफ की जा रही है छवि को सुधारा जाए। तो कमिश्नर सिस्टम से क्या बदलेगी पुलिस, ये आज का सवाल है। सवाल इसलिए क्योंकि अब सुगबुगाहट जिस तरीके से तेज हो रही है और सूत्रों के हवाले से खबर भी है कि 14 जनवरी से शायद पायलट प्रोजेक्ट के तहत जो लागू करना है तो शायद ये लागू भी हो जाए। और जिस तरह से बैठकों का दौर चल रहा है नोएडा और लखनऊ, और नोएडा तो अगर बात कर ले तो शायद जरूरत नहीं मजबूरी है, क्योंकि देखिए नोएडा कहां से घिरा हुआ है, दिल्ली, फरीदाबाद, गुरुग्राम, ये सारे सटे इलाके हैं। नोएडा में अभी कमिश्नरी सिस्टम नहीं है, लेकिन दिल्ली में देखिए वहां है, गुरुग्राम में हो चुका है, फरीदाबाद। तो ये सारे स्टेट जब आप इन जगहों पर जाते हैं तो वहां दूसरी तरह से पुलिस जो है फंक्शन करती है, और जब नोएडा में आते हैं तो अलग तरीके से फंक्शन होता है। तो सवाल ये भी हो जा, उठ जाता है कि क्या आज जरूरत हो चुका है, खासकर अगर नोएडा की बात करें, लेकिन नोएडा और लखनऊ ये दो शहर लिए जा रहे हैं, बीस लाख से ऊपर की आबादी, ये पहले भी कह चुके हैं तत्कालीन राज्यपाल UP के राम नाईक की 20 लाख से ऊपर की आबादी वाले शहरों में हम पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर लागू कर सकते हैं। और अब सुगबुगाहट तेज है, 14 जनवरी से सूत्रों के हवाले से खबर है कि लागू भी हो सकती है। हमारे गेस्ट से आपको इंट्रोड्यूस करा दूं, उनसे सवालों के जवाब ले लेंगे। तो सबसे पहले बीजेपी के लीडर देवेंद्र प्रमुख हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, कांग्रेस के लीडर अजय अरोड़ा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, वरिष्ठ पत्रकार अनिल मिश्रा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, बसपा के लीडर धर्मवीर चौधरी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और रिटायर्ड आईपीएस ओपी सागर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। बहुत जल्द एडवोकेट पवन सोम भी हमारे साथ जुड़ जाएंगे। चलिए फिलहाल आप सभी मेहमानों का मैं स्वागत करती हूं। सबसे पहले तो आना चाहिए आपके पास देवेंद्र जी, लेकिन यहाँ मौका मैं कांग्रेस और बसपा को जरूर देना चाहूंगी। सबसे पहले अजय जी आपसे जानना चाहूंगी, एक एक करके बताइएगा। धर्मवीर जी सवाल ये आपके लिए भी होगा कि क्या लगता है कमिश्नरी से हालात बदलेंगे, छवि बदलेगी? जिस तरह UP में इस वक्त कानून व्यवस्था हो रखी है, एक सकारात्मक कदम, एक पहल तो अच्छी है, क्या सपोर्ट करेंगे इस पहल को सरकार की?
दूर सुबह का आसार नहीं, दिल को फिर भी बड़ी उम्मीद है कि सवेरा होगा। उत्तर प्रदेश में जो भी हिंसा हुई नागरिकता संशोधन बिल पर, उत्तर प्रदेश पूरा फेलियर रहा, ये पूरे भारत ने और पूरे विश्व ने देखा। और जहां तक commissionersystem का सवाल है, इसमें मैं चाहता हूं कि योगी सरकार पहले तो जिम्मेदारी ले कि अभी जो घटना घटी, जो ये करना पड़ा, जो ये सोचना पड़ा, उनका पूर्ण रूप से फेलियर था। ये इस बात का भी प्रमाण है, इससे बिल्कुल भी मुंह नहीं मोड़ सकते वो। तो कहीं ना कहीं इनका फेलियर भी सामने आया है। और lucknow जैसे शहर में और noida जैसे शहर में फ्री करना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, क्योंकि वहां पे इनका अपना राज चलेगा। कहावत है ना, जिसकी लाठी उसी की भैंस। इनको चाहिए था, इनके गृह मंत्री को जिम्मेदारी लेते उत्तर प्रदेश के अंदर कि हम विफल हुए। और
नहीं नहीं, आप क्या इसके पक्ष में हैं विपक्ष में हैं? कमिश्नरी सिस्टम के पक्ष में, क्योंकि कमिश्नरी सिस्टम में तो हालात सुधरते हैं, तभी हमने देखा है जहां जहां कमिश्नरी सिस्टम है सर, वहां की कानून व्यवस्था में जो बदलाव है और जो एक जिले का अधिकारी के तौर पर एसएसपी जिस तरीके से काम करते हैं उनकी प्रणाली में, दोनों में फार डिफरेंस है सर। तो पहले आप ये क्लियर कीजिए कि आप पक्ष में हैं नहीं हैं?
तो क्या डीएम, क्षेत्रीय डीएम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, क्या वो उनके पद पदहीन हो जाएंगे? उनका क्या योगदान रहेगा? उनका महत्व क्या रहेगा? क्या प्रशिक्षण मिला इनको? क्या उनसे बात हुई?
इंदौर और भोपाल की भी बात उठ रही थी सर, और शिवराज सिंह चौहान ने हरी झंडी देने की बात कही थी।
कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं श्वेता जी, कहीं ना कहीं
आईएएस और आईपीएस की लॉबी सामने आ गई, जिस वजह से शिवराज सिंह चौहान इतना गट्स नहीं दिखा पाए, लेकिन वो आज भी मानते हैं। ये ये सर पढ़ लीजिए, नहीं तो इंदौर और भोपाल की बात के बारे में क्या कहेंगे? वहां पर भी मांग उठ रही है कि कमिश्नरी सिस्टम लागू हो। आप पहले ये क्लियर कीजिए कि आप इस सिस्टम के पक्ष में हैं या नहीं है, फिर कहां कहां आपकी सरकार है और कहां कहां ये सिस्टम है, वो मैं आपके सामने रख देती हूं। देखिए, विरोध करने के लिए विरोध मत कीजिए।
श्वेता जी, श्वेता जी, जहां जहां हमारी सरकारें हैं, पहले राजस्थान में स्टार्ट हुआ जब अशोक गहलोत जी की सरकार थी। मेरा तो श्वेता जी सीधा प्रश्न केंद्र सरकार से, राज्य सरकार से है कि अभी क्यों चेते ये? क्या ये जिम्मेदारी लेने को तैयार हैं? 16 लोगों की मृत्यु हुई, कितने घायल हुए, क्या जिनकी मृत्यु हुई वो ये पुलिस वापस ला सकती है? वो योगी सरकार वापस ला सकती है? पहले उनको लेके आए।
बात क्या हो रही है सर?
जहां तक आपने श्वेता जी बात की, इसके पक्ष में नहीं है।
जी।
राज्य से राज्य हर एक की सिस्टम अलग है। हमारे जहाँ शासित राज्य हैं, हमारी सरकार, हमारा क्षेत्र नेतृत्व, वहाँ की जनता, वहाँ का जनमानस, जनमानस वहाँ का सिस्टम तय करेगा। लेकिन यहाँ तो सीधा सीधा श्वेता जी, यहाँ तो सीधा सीधा, यहाँ तो सीधा सीधा स्वीकार कर लिया सरकार ने।
इमरती की तरह क्यों जवाब दे रहे सर? सर इमरती की तरह जवाब मत दीजिए।
उत्तर प्रदेश ने इसके माध्यम से अपने हथियार घेर दिए, अपने प्रशासन के हथियार घेर के और पुलिस के कंधों पे बंदूक रख दी। सीधी सीधी बात।
आपने सीधा सीधा सवाल का जवाब नहीं दिया और इसका जितने एक्सपर्ट बैठे ना उनसे मैं पूछ लूँगी कि ये जो इमरती की तरह सर गोल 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 घुमा दिया ना आपने बातों को, तो क्लियर कभी कभी तो हो जाइए कि हाँ या ना। धर्मवीर चौधरी, हाँ या ना, मैं यही पूछूँगी, क्या आप पक्ष में हैं? क्या इससे पुलिस की छवि बदलेगी? क्या होना चाहिए? देर से लिया गया कदम है, सकारात्मक कदम है, या फिर आप इसके अगेंस्ट हैं? आप भी बोल दीजिए, या फिर आपका भी जवाब जलेबी की तरह होने वाला है।
नहीं नहीं श्वेता जी, जलेबी तलने का काम कांग्रेस और बीजेपी के लोग करते हैं और एक दूसरे को खिलाते हैं। बहुजन समाज पार्टी संवैधानिक पार्टी है और कोई जलेबी नहीं तलती है। मैं आपको बता दूँ कि ये जो उत्तर प्रदेश की पुलिस है, ये व्यवस्था जब आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी का शासन था तब भी यही पुलिस थी, लेकिन जो अपराधियों के मन में खौफ और भय होता है वो शासन सत्ता के, सरकार के इकबाल से होता है। और कोई भी सरकार जो है वो अगर अपराधियों को संरक्षण देने का काम करेगी, चाहे वो कुलदीप सेंगर के रूप में हो, चाहे वो चिन्मयानंद स्वामी के रूप में हो, और जब ईमानदार अधिकारियों को प्रताड़ित करने का काम करेगी, जैसे वैभव कृष्ण को उन्होंने एक भ्रष्टाचार के चक्रव्यूह को तोड़ने का काम किया, और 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 नहीं नहीं जाँच रिपोर्ट नहीं, मैं सुन, सुन लीजिए आप, सुन लीजिए आप हमारी बात को।
जाँच रिपोर्ट आ चुकी है सर, जाँच रिपोर्ट आई है, जाँच रिपोर्ट आई है, खुद एफआईआर लॉन्च वैभव कृष्ण ने कराया था। नहीं, जाँच रिपोर्ट आई है, आप बोलिए कि रिपोर्ट आप नहीं मानते, आप बोलिए रिपोर्ट नहीं मानते, नहीं रिपोर्ट आप नहीं मानते, आप बोलिए।
श्वेता जी, श्वेता जी, वैभव कृष्ण एक ईमानदार अधिकारी हैं और उन्होंने उन्होंने भ्रष्टाचार का कच्चा कच्चा चिट्ठा उजागर किया, तो तो उन्होंने जो है कोई गलत नहीं किया।
ईमानदारी पे प्रश्न नहीं है, उन पे प्रश्न क्या उठा था, उन्होंने एफआईआर लॉन्च कराई और फिर सर जाँच रिपोर्ट आप नहीं मानते, आप कहिए, आप कहिए, नहीं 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 नहीं, गलत चीज को मैं एंटरटेन नहीं करूँगी, गलत चीज को मैं एंटरटेन नहीं करूँगी।
और एक ह्यूमन, एक, एक आम आदमी के तौर पर अगर आप देखेंगी तो मैं उनकी बात का समर्थन करूँगा। आप जो है, आप जो है अधिकारियों को बदल करके क्या साबित करना चाहते हैं?
जाँच रिपोर्ट को आप नहीं मानते, आप डिनाई कीजिए, आप डिनाई कीजिए कि आप जाँच रिपोर्ट को नहीं मानते।
श्वेता जी, श्वेता जी, इस प्रदेश को लेकर के माननीय उच्चतम न्यायालय ने अपनी टिप्पणी की कि इस प्रदेश में क्या जंगल राज चल रहा है।
सर देखिए, सर एक बात समझिए, एक बात समझिए, हर सर एक बात समझिए, धर्मवीर चौधरी, धर्म, हवा में बातें छोड़ देने से, हवा में बातें छोड़ देने से अफवाहें फैलती है और मैं अफवाह फैलने नहीं दूँगी, बिल्कुल नहीं, डाइवर्ट नहीं करने दूँगी।
आज एनसीआरबी की रिपोर्ट आप देख लीजिए, एनसीआरबी की रिपोर्ट देख लीजिए, एनसीआरबी की रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश में छप्पन हजार से ज्यादा मुकदमे महिलाओं के ऊपर दर्ज हुए हैं।
हाँ ना का जवाब आपके पास भी नहीं है। जलेबियाँ तलने लगे, जलेबियाँ तलने लगे आप,
तो ये कौन सी, कौन से, ये कौन से राज्य में जी रहे हैं? ये बीजेपी के लोग राम राज्य का वादा लेकर के प्रदेश की सत्ता में काबिज हुए थे, लेकिन ये तो रावण राज को भी पीछे छोड़ चुके हैं।
जलेबी मत तलिए सर। हाँ ना, पक्ष में नहीं है ना, पक्ष में नहीं है ना, नहीं है ना, चलिए
और जब, और जब दो ही जातियों के अधिकारी सिपाही से लेकर के डीजीपी चीफ, चीफ सेक्रेटरी तक बनेंगे तो जनता को न्याय नहीं मिलेगा।
फिर आ गए।
चाहे आप कमिश्नर प्रणाली लागू कर दीजिए, चाहे आप दूसरी प्रणाली लागू कर दीजिए, ये भ्रष्टाचार के और अराजकता के पोषक हैं बीजेपी और आरएसएस के लोग।
नहीं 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 नहीं, आप इसके पक्ष में नहीं है, आप पक्ष में नहीं है ना।
इसीलिए इन्होंने पुलिस के तंत्र को और भारतीय जो अधिकारियों का तंत्र है उसको फेल कर दिया है।
थोड़ी देर और बोलना है सर, थोड़ी देर और बोलना है तो आप बोल सकते हैं, लेकिन अगर आपको एक पॉइंट रखना है कि क्यों आप, आप पहली तो आप पक्ष में हैं या नहीं है, नहीं है, आपकी बातों से तो यही लगा, क्यों नहीं है तो आप
नहीं नहीं, हम हम तो ये कह रहे हैं कि राम राज्य कहाँ है, ये तो रावण राज्य से भी ज्यादा पराकाष्ठा हो गई।
बस जलेबियां तलने लगे सर, यही होगा, यही होगा। ओपी सागर जी सर, ये हमेशा देखा गया है और ये रिकमेंडेड भी है, 10 लाख से ऊपर की आबादी, हालाँकि कहा तो ये जाता है 10 लाख से ऊपर की अगर आबादी है तो वहां कमिश्नरी सिस्टम लागू होना चाहिए। और ये आज से तो नहीं है, जब देश आजाद हुआ था उस वक्त भी 3 जगह पे थे, और उसके बाद धीरे धीरे जब डिमांड बढ़ी और लगा कि इस प्रणाली में बेहतर काम हो सकता है, होता भी है, तो इसकी व्यवस्था की जानी चाहिए। और उसके बाद धीरे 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 अन्य शहरों ने, राज्यों ने अडॉप्ट किया और आज हम देख रहे हैं। अब लखनऊ और नोएडा में अगर बात हो रही है, और नोएडा जो कि दिल्ली से, फरीदाबाद से और गुरुग्राम से सटा हुआ है, यहाँ ये प्रणाली काम कर रही है बेहतर तरीके से। लोग जो यहाँ से वहां जाते हैं वहां अलग तरीके से डील होता है उनकी, उनके केसेस को, यहाँ अलग तरीके से। तो क्या जरूरत नहीं हो गई है कमिश्नरी सिस्टम हमारी?
श्वेता जी, कमिश्नरी सिस्टम जो है एक ऐसा भ्रमित शब्द हो गया। कमिश्नरी सिस्टम से कोई ज़्यादा फर्क नहीं लगता है। आप दिल्ली में देख लीजिए या गुड़गांव में देख लीजिए, कहीं पर भी जहाँ पुलिस कमिश्नर सिस्टम है या बहुत पहले से साउथ में कई जगह पुलिस कमिश्नर सिस्टम है। पुलिस कमिश्नर सिस्टम के लिए एक तो ये है कि वहाँ की जनता पढ़ी लिखी हो और उनका पुलिस जो है एक जगह पे ही उनका काम कर दे, उन्हें जगह डीएम के यहाँ नहीं जाना पड़े, इसलिए और पुलिस को ये इख्तियार है कि अपने आप ही जो है वो उनके ऊपर जो नियम कायदे कानून हैं, जैसे बहुत छोटी छोटी चीज़ों के लिए भी हमें पुलिस की तरफ, हमें मजिस्ट्रेट की तरफ देखना पड़ता है, चाहे लॉ एंड ऑर्डर हो उसमें जाना पड़ता है, एक सौ इक्यावन की कार्रवाई हो, एक सौ सात सोलह की कार्रवाई हो, गुंडा एक्ट, गैंगस्टर एक्ट, तो है
रासुका वगैरह भी नहीं लगा सकते हैं सर, संवेदनशील मामलों में गोली भी नहीं चला सकते अगर डी, डीएम की प्रणाली में काम कर रहे हैं तो,
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस वो आईपीसी में दिया हुआ है, उसमें कर सकते हैं, लेकिन हाँ ये है कि अगर मजिस्ट्रेट की उपस्थिति है तो मजिस्ट्रेट की बिना परमिशन के ये नहीं किया जाएगा।
संवेदनशील हालातों में सर। जी।
तो इसलिए वो अब वैसे तो अगर वहाँ पर किसी ऐसे मौके पे जहाँ पे मजिस्ट्रेट नहीं है, हेड कांस्टेबल रैंक का अगर सबसे सीनियर वरिष्ठ अधिकारी उसमें वर्ड लिखा हुआ है जहाँ पे फायर यूज़ करने की बात होती है, तो लेकिन मेरा जो कहने का मंशा है वो ये है कि पुलिस कमिश्नर सिस्टम वो जो है बहुत कोई ड्रास्टिक चेंज नहीं लाता है। वो वहाँ पर ऐसा नहीं है कि एकदम से सब स्थितियाँ परिस्थितियाँ बदल जाएगी, ऐसा नहीं होगा
छड़ी घुमा दिया एक रात में, एक रात में चीजें नहीं बदल जाएँगी, लेकिन इसको कैसे देखते हैं? अगर ये लागू होती है तो किस तरह के बदलाव जो होंगे वो पॉजिटिव होंगे, सकारात्मक होंगे? इसके साथ कुछ और भी चीजों का ध्यान रखना चाहिए जो आप जी
जी। इसके मैं इसलिए चाहता ही देखिए, एक पुलिस रिफॉर्म कमेटी हुई थी, गठन हुआ था उसका, उसके रिकमेंडेशंस आई थी। दो साल जो है एक स्थायी टेन्योर होना चाहिए एसओ से लेके एसपी का। वो
अलग अलग राज्यों ने अलग अलग तरीके से ट्रीट किया है सर इसे।
नहीं, कोर्ट का आदेश है, उसमें जो है कमेटी की भी रिकमेंडेशन, और मेरा ये कहना है कि हम उसको पालन कर ले। अपने आप ही जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है जिसकी बात हर जगह कही जाती है, जिसकी वजह से पुलिस दबाव में भी रहती है, वो कम हो जाएगा। फिर एक कंप्लेंट सिस्टम, हम कंप्लेंट्स जो हैं इनवाइट करेंगे, कंप्लेंट सिस्टम को सुनने के लिए कमेटी होती है, हर डिस्ट्रिक्ट में कमेटी होगी, तहसील में स्तर पर कमेटी होगी, उसमें विपक्ष के लोग भी होंगे, उसमें जो है पत्रकार भी होंगे, उसमें और साधारण जनमानस से भी जो है चुने हुए अच्छे प्रतिष्ठित ख्याति के लोग होंगे, जो कि जो भी पुलिस के खिलाफ कंप्लेंट होगी उसको वो सुनेंगे। यह तो जब तक इन सब चीज़ को लागू नहीं करें, देखिए उसमें पुलिस एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इन्वेस्टिगेशन ब्रांच अलग हो, लॉ एंड ऑर्डर ब्रांच अलग हो, ये दोनों जब काम एक करती हैं तो इन्वेस्टिगेशन हमेशा पिछड़ता है।
ये तो सारे रिकमेंडेशन में कही गई हैं बातें सर, तो उन्हें लागू जी,
इन्वेस्टिगेशन के
जिसका असर हमने देखा है कि कोर्ट केसेस में कई मामले ऐसे हैं जहां पर कहा जाता है कि पुलिस ने छानबीन अच्छे तरीके से नहीं की और डिले होते हैं मामले।
हाँ ट्रायल में इसी जी जी, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हमें वो सब चीज़ें लागू करने।
तो जो पुलिस रिफॉर्म्स की बात, जो रिकमेंडेशन हुई है, क्योंकि ब्रिटिश काल से ही ये नियम चलते आ रहे हैं और चेंजेस नहीं हुए, तो आप कह रहे हैं कि अगर कमिश्नरी से ज्यादा उन रिफॉर्म्स को लागू कर दिया जाए तो शायद स्थिति और बेहतर होगी, छवि और बदलेगी।
नहीं, ऐसा नहीं, मैं देखिए एज ए पुलिस ऑफिसर यही कहूँगा कि पुलिस को पावर्स देनी चाहिए, ताकि जब जिम्मेदारी आयत की जाएगी तो उसमें अपने आप ही एक आत्मबोध हो जाएगा, वो अच्छा काम करने के लिए हो जाएगा। ये ये एक मानना है, ये फिनोमेना काम भी करता है, तो इसलिए मैं तो इसका पक्षधर हूँ, होना चाहिए।
लेकिन इस पे तो फिर वो होने लगता है ना सर कि डीएम का पावर कम हो जाएगा, फिर डीएम से आपको कुछ आदेश लेने की एक कहीं ना कहीं आदमी को लगता है कि अगर डीजीपी हमारी बात भी नहीं सुन रहे तो हम डीएम से तो कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर तो वो चीज ही नहीं रह जाएगी ना सर।
डबल एक्चुअली जहाँ पावर के दो सेंटर्स हो जाते हैं दिक्कत तो होती है, इसीलिए एक यूनिफाइड सेंटर है। अब पुलिस को अधिकारी को इतना पावर्स दे दिए और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसमें कि हम उनको कुछ देने, कुछ लाइसेंसेस देने की अधिकार भी हो जाएंगे। अभी भी यहाँ भी ये हो रहा है कि लाइसेंस देने का अधिकार ना दिया जाए, बाकी अधिकार दिए जाए, ये नहीं होना चाहिए।
आर्म्स लाइसेंस की बात कर रहे हैं सर,
हैं?
नहीं नहीं,
आर्म्स
आर्म्स लाइसेंस हैं, आतिशबाजी का लाइसेंस है, आप
शराब, शराब आबकारी, आबकारी का भी है इसमें।
आबकारी का भी है, दो तरह के मॉडल जो चल रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं ना सर आप।
तो हाँ मैं उसी की बात कर रहा हूँ। तो इसलिए हमें महाराष्ट्र मॉडल में ये है, वो लाइसेंस सब चीज़ के लाइसेंस देते हैं, बार का भी लाइसेंस देते हैं।
महाराष्ट्र मॉडल तो अलग तरीके से देता है,
तो मैं कहता हूँ कि पूरी पावर दे, तो हम ऐसा नहीं हम उस पर शक करेंगे, अगर हम पुलिस पे शक करेंगे तो ये सारे सिस्टम बेकार हो जाएंगे।
मतलब आप महाराष्ट्र मॉडल फॉलो करवाना चाहते हैं।
पुलिस पे शक कर करके हमने पुलिस को बहुत ही खराब कर दिया है।
अनिल मिश्रा जी, सुन लिया आपने सबको, और आखिरी में देवेंद्र जी आपके पास आऊंगी, नाराज मत होइएगा क्योंकि जवाब तो आप ही से चाहिए। अब लागू करने की अगर सरकार सोच रही है तो कुछ तो उनके भी थॉट प्रोसेस में होगा। पहले अनिल मिश्रा जी से पूछ लूं इसलिए। अनिल मिश्रा जी, सबको आपने सुना, आरोप अपने आरोप लग रहे हैं कि इससे क्या बदल जाएगा, क्या छवि बदलेगी सरकार पहले, और जो खुद हमारे साथ ओपी जी बैठे हैं वो जिस तरीके से कह रहे हैं रिफॉर्म्स की भी बात कही, हालाँकि कहा जरूर रिटायर्ड आईपीएस है तो वो तो कहेंगे ही कि पुलिस को पावर्स दी जाए, लेकिन कुछ पॉइंट्स और ऐसे हैं जिनको कहीं ना कहीं सरकार को या तो उस पर भी बात कर लेनी चाहिए। जो ये दो मॉडल की भी बात आ रही है, महाराष्ट्र मॉडल और गुरुग्राम मॉडल, इसको भी समझना चाहूंगी सर कि जो जिसका जिक्र किया ओपी सागर जी ने कि आप अगर दे रहे हैं तो पूरी तरीके से अधिकार दीजिए। अनिल मिश्रा जी,
जी बिल्कुल, देखिए कोई भी फेरबदल होता है अगर वो सुधार के लिए किया जा रहा है, कोई भी प्रयास किया जाता है तो उसका निश्चित रूप से स्वागत होना चाहिए। अगर सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार कहीं ना कहीं सुधार के लिए अगर ऐसा सोच रही है या समझ रही है तो मैं समझता हूं सभी उसका स्वागत करेंगे। कमिश्नरी प्रणाली ठीक है उत्तर प्रदेश में नहीं है, जैसा शायद आपकी भी जानकारी में हो कि ये कोई आज का विचार नहीं है।
अनिल अनिल जी अनिल जी माफ कीजिएगा रोकना चाह रही हूँ।
सेवेंटी सिक्स
ओपी सिंह डीजीपी हमारे साथ, ओ आ, शायद फोन उनका कट गया। अनिल जी कंटिन्यू।
जी, तो मैं वही कह रहा था कि सेवेंटी सिक्स सेवेंटी सेवन में भी प्रॉपर एक आर्डर सा कर दिया गया था, कानपुर शहर उसकी शुरुआत हो रही थी, तब कानपुर विभाजित नहीं था, तो लेकिन वो धरातल पर नहीं आ पाया क्योंकि इतनी पेचीदगियां थी, इतना उसमें अभी उलझन थी कि उसको सरकार फॉलो नहीं करा पाई।
जी। जी।
और उसके बाद तब से लगातार ये बातचीत में ही गुजरता रहा, लेकिन कभी धरातल पर देखने को नहीं मिला। आज ये मौका आया है।
इसके पीछे की बड़ी वजह कहीं आईएएस और आईपीएस लॉबी तो नहीं है?
मैं वही कहने जा रहा था, देखिए ये अच्छा है बुरा है इस पर तो बाद में विचार विमर्श होगा। ये हमारे देश की दो प्रमुख संवर्ग, एक आईपीएस और एक आईएएस, उनके बीच के सत्ता की जो एक मलाई कह लीजिए आप, या सत्ता की जो ताकत है, वो आपस में एक दूसरे को बांटने को तैयार नहीं है। वो सार जहां आईएएस संवर्ग पूरी की पूरी पावर को अपने हाथ में रखना चाहता है, वहीं आईपीएस उसमें कहीं ना कहीं पंजा मारने का प्रयास कर रहा है। निश्चित रूप से आईएएस संवर्ग हावी रहता है और आईपीएस की या आप पुलिस प्रशासन कह लीजिए, बहुत दिनों से लड़ाई चल रही है। जैसा हमारे आईपीएस आप बोल रहे थे, बिल्कुल सही बोल रहे थे। देखिए कमिश्नरी प्रणाली कोई बुराई नहीं है, अच्छाई है। और कमिश्नरी प्रणाली केवल जनसंख्या आधार पर नहीं दिया जाता है, हमेशा ये देखा जाता है कि उस शहर की महत्ता क्या है, उस शहर की खासियत क्या है। जैसे कैपिटल के लिए हमेशा कहा गया, आप जहां भी देखें लगभग मोस्ट जितने बड़े कैपिटल हैं वहां पर लगाया गया। उसका रीजन होता है वहां विधानसभा होता है, वहां कोर्ट होती है, वहां पर सारे वीवीआईपीज रहते हैं। और कुछ
तो वहां लगता है कि कहीं ना कहीं एक जगह पावर का सेंटर हो तो वहां से चीजें सही तरीके से एग्जीक्यूट की जा सकेंगी, वजह यही है इसके पीछे।
जी जी उसके साथ भी जी उसके साथ दूसरा पहलू भी होता है।
जी।
वो शहर जो खासकर उसमें मैं कहता रहा हूं कई पहलू होते हैं, लेकिन दो प्रमुख होते हैं, एक प्रमुखता और एक होती है अगर कोई ऐसा शहर इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत आगे होता है, जहां के जी जहां के अर्थव्यवस्था से या राजस्व से पूरे प्रदेश सरकार पर असर पड़ता है, तो उसकी भी व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए ऐसा सोचा जाता है।
जिसके जो एक गुरुग्राम का हम देख सकते हैं।
इसीलिए नोएडा का नाम आया, आपने कहा ना गुरुग्राम में किया गया है, तो स्वागत योग्य मैं कहता हूं। लेकिन मैं यहां पर यह बोलना चाहता हूं कि केवल पुलिस प्रशासन जो अभी तक चल रहा है उसको उठा के आप कमिश्नरी कर देते हैं और आपको लगता है पूरी व्यवस्था सुधर जाएगी, तो शायद ये एक बहुत बड़ा एक झूठ का छलावा होगा।
हम्म। मेंटालिटी कहां से बदलेंगे, संरचना सब कुछ इसके पीछे चीजें वैसी होंगी कि जी
उसका हाँ, उसका कारण मैं बताता हूं जी, मैं उसका कारण बताऊं। देखिए, हर पहलू के, हर चीज के कई पहलू होते हैं, अच्छे भी बुरे होते हैं। अभी आप हालिया में देख लीजिए, दिल्ली में भी पुलिस कमिश्नरी है, उसी पुलिस कमिश्नरी का एक जामिया का उदाहरण देख लीजिए, एक अभी तीन दिन पहले जेएनयू का उदाहरण देख लीजिए। देखिए, पुलिस वही है, क्या सही क्या गलत, लेकिन रोल प्ले होता है। उसका कारण है कि जब पुलिस, कहा गया ना, कोई भी सैन्य ताकत हो, एक तरह से पुलिस भी कहीं ना कहीं सैन्य उसमें आती है, कहीं ना कहीं उसके पास पावर है, और उस पावर का अगर चेक एंड बैलेंस बिगड़ जाता है तो निश्चित है उसके दुष्परिणाम देखने में आते हैं सामने। तो अगर ऐसा कमिश्नरी सोची जा रही है तो निश्चित रूप से सरकार को पूरे अधिकार देते हुए भी कहीं ना कहीं बैलेंसिंग पावर रखनी पड़ेगी, उस पर भी निगाह कहीं ना कहीं रखनी पड़ेगी। केवल कमिश्नरी दे देना, केवल कमिश्नरी का एक प्रारूप बना देना, मैं नहीं समझता इससे कहीं सुधार होने की उम्मीद है। अगर सचमुच प्रदेश सरकार पुलिस व्यवस्था सुधारना चाहती है, मैं नहीं समझता कोई कमिश्नरी, जो प्रणाली चल रही उसमें भी कोई कमी नहीं। हमारे देश की, हमारे प्रदेश की पुलिस बहुत ताकतवर है और बहुत अच्छी है, लेकिन अगर जो पुलिस सुधार आयोग की रिपोर्ट है, जस्टिस वर्मा कमेटी से लेकर सुप्रीम कोर्ट से लागू सिर्फ कागजी कार्रवाई पर नहीं, जो पुलिस वालों की ड्यूटी होती है इसको सबको समझना पड़ेगा।
जब तक वो लागू ना हो,
एक सिपाही से लेके एक बड़ा अधिकारी आईपीएस संवर तक, जिस तरह वो
सर जब दिल्ली जैसी जगह पे इस चीज की मांग की जाती है और पुलिस अधिकारी खुद ये कहते हैं कि ये लागू हो लागू हो, सिर्फ कागजी कार्रवाई है लेकिन लागू नहीं हो रहे हैं उस तरीके से, हर स्टेट अपने अपने तरीके से थोड़ा बहुत सुधार तो कर दे रहा है लेकिन पूरी तरीके से लागू नहीं की।
मैं लेकिन, लेकिन नहीं, मैं यही कहना चाहता हूं, पुलिस की नौकरी जो है, सिर्फ दो लाइन में सुन लीजिए, चौबीसों घंटे की नौकरी, हफ्ते के सातों दिन नौकरी।
Twenty four into seven, twenty four into seven
आखिर वो भी तो इंसान है, उनका पाला ज्यादातर गलत लोगों से ही पड़ता है। तो आप उनके मेंटल अप्रोच को समझिए किस तरह का डेवलप होता है। तो अगर पुलिस सुधार आयोग में policedepartment के लिए जो जो बातें कही गई हैं उसको अगर फॉलो कर लिया जाए तो हम समझते हैं कि पूरी तो नहीं लेकिन आधी से ज्यादा जो
जी। मतलब ये कमिश्नरी लागू तो हो लेकिन इन रिफॉर्म्स के साथ लागू की जाए ताकि इसका एग्जीक्यूशन जो ग्राउंड लेवल पे हो तो वो एक ड्रास्टिक चेंज देखने को मिले इंसान को।
बिल्कुल, बिल, बिल, हाँ, नहीं तो केवल इतना देखने को मिलेगा, हमारे नोएडा जिले में एसएसपी हुआ करते थे, अब एडीजी आईजी रैंक के अफसर आ जाएंगे और कहीं ना कहीं उनकी जो एक ताकत की एक क्षमता जो बढ़ेगी वो इतनी बढ़ेगी कि जनता उससे कहीं ना कहीं व्यथित होगी, इसमें कोई दो राय नहीं।
एसएस अब अब वो अलग होगी। देवेंद्र जी, अब कौन सा आप मॉडल अपनाएंगे? देख लिया, सुन लिया, अब क्या सिर्फ खानापूर्ति है कि कमिश्नरी लागू कर दिया गया, सब कुछ बदल जाएंगे, अच्छे दिन आ जाएंगे?
देखो श्वेता जी, मैं इसमें मेरे लिए ज़्यादा कुछ यूँ नहीं रहा कि बहुत अच्छे से आपने विपक्ष से पूछा, अच्छी बात यह है। और विपक्ष ने अपनी जो दर्द है, जो उनका काम है, विपक्ष का जो होता लोकतांत्रिक तरीके से उन्होंने रखा, उसका स्वागत है। उसके बाद जो विशेषज्ञों ने अपनी राय दी है वो सबसे अच्छी बात है। रही हमारी बात, आप हमसे कितने संतुष्ट है, तो कांग्रेस का एक क्वेश्चन आया था, उसमें मैं बात करना चाहूँगा जरा सी कि उन्होंने उठाया सवाल भी कानून व्यवस्था की लेकर, और वो जवाब भी चाहते हैं और माननीय योगी जी का बार बार नाम ले रहे हैं। और इस बीच में थोड़ा सा एक जिक्र अपने मुंह से कर गए राजस्थान का, जो ताज़ा घटना है।
नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊंगी आज इस पर बात कीजिए, आज इस पर नहीं, आज इस पर बात कीजिए।
नहीं जाओगे तो बोलिए कहाँ जानना बताइए आप। नहीं, आपने उनको क्यों नहीं रोका?
अनिल मिश्रा नहीं नहीं, आ, मैं मैं उनको भी, मैं उनको ले आई, मैंने बोला इमरती की तरह बातें नहीं कीजिए, मैंने बोला आप राजस्थान पे जाएंगे मैं नहीं जाने दूंगी।
आपने उनको क्यों नहीं रोका? आप राजस्थान नहीं, जब राजस्थान का जिक्र आ रहा था तब आप, तब कहां थे आप? नहीं, राजस्थान में मैं अगर, अगर यहाँ डिबेट, अगर यहाँ आप डिबेट्स कर रहे हैं तो मुझे राजस्थान भी उठाना पड़ेगा, यहाँ उत्तर प्रदेश भी उठाना पड़ेगा।
आज Lucknow और noida तक रहिए, आज Lucknow और noida नहीं नहीं, मैंने उनको रोका, मैंने उनको रोका, मैंने उनको रोका, नहीं, नो, no, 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 no sir, no sir, आप ले जाएंगे, नहीं नहीं नहीं, मेरे सवाल का वो जवाब नहीं था।
ये डिबेट्स आपसे थोड़ी चलेगा ना। मैं आपकी कोई तनख्वाह लेकर नहीं डिबेट्स में बैठा हूं श्वेता जी, तनख्वाह नहीं लेता मैं आप लोगों से। मुझे अपनी पार्टी का पक्ष रखना है और अपने तरीके से रखूंगा, जो नियम है उसके अनुसार रखूंगा। मैं राजस्थान पर यह पूछना चाहता हूं आपसे कि राजस्थान में जब सवा सौ बच्चे मर रहे थे तो आप लोगों की जिम्मेदारी कहां थी?
No, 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 a big no sir, a big no. Rajasthan वहां चले गए आप, आप Lucknow और noida आइए, Lucknow और noida आइए।
कहां थे उस समय आप? ताजा घटना है आपकी, ताजा घटना पूछना चाहता हूं मैं।
गोरखपुर में, गोरखपुर में क्या हुआ? गोरखपुर में, गोरखपुर में क्या हुआ?
आप, आप कमिश्नरी का विरोध कर रहे हैं, सौ बार कीजिए, आप माननीय
ऊंची आवाज से दबाओगे देश की आवाज,
क्या सौ बच्चे,
मुख्यमंत्री जी का जिक्र कर रहे हैं, बार
ऊंची आवाज से,
सौ बच्चे और
बार कीजिए, लेकिन
ऊंची आवाज, ऊंची आवाज
कमिश्नरी कहाँ आ गए सर?
अपने गिरबान में एक बार झांकिए और जवाब दीजिए।
आपकी नहीं सुनेंगे। आप हमारी आवाज नहीं दबा सकते।
आप, आप जवाब दीजिए।
आप देश के नौजवानों की, छात्र छात्राओं की आवाज नहीं दबा सकते।
आप, आप जहां जहां कर रहे हैं, जहां जहां आपकी सरकारें हैं, उस राजस्थान में आप बलात्कार की घटना पर जिक्र नहीं करते, उस राजस्थान में आप बच्चों की हत्या पर जिक्र नहीं करते, उस राजस्थान में
आप आवाज दबाने का काम करते हो, आप आवाज दबाने का काम करते हो। आपने हमेशा दबाने की बात की है।
हो गया, चलिए दे दिया था, थोड़ा वक्त दे दिया दोनों को।
आपकी वहां राष्ट्रीय महासचिव नहीं जाती और राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं जाते वहां आपके।
देवेंद्र जी थोड़ा वक्त दे दिया था ना, आप चलिए आइए, वापस आ जाइए noida और Lucknow आ जाइए।
बिल्कुल, नोएडा की बात यह है, नोएडा की बात यह है, मैं क्लियर कर रहा हूं, नोएडा में कमिश्नरी की बात चल रही है, सब लोगों ने स्वागत किया, अच्छी बात यह है।
चलिए अब अब अनिल मिश्रा जी ने जो कहा, हम्म,
और देखिए, देखिए आप उसमें निकाल के देख लीजिए, उसमें हो सकता है कुछ त्रुटि हो।
स्वागत नहीं किया सर, उसमें उसमें अच्छा किसने स्वागत किया, चलिए ये
देखिए
अभी यहाँ पे तो किसी ने
बताइए किसने स्वागत किया?
आप सुनिए,
नहीं किया, यहाँ पे तो
यहां पे तो किसी ने नहीं किया सर,
आप, आप, आप
किसी ने
मैं तो अपनी डिबेट
पूरी बात
नहीं किया।
की बात करूंगी ना।
सुनिए, आप पूरी बात सुनिए। ये जो
नहीं आप मुझे बताइए,
अरे
कांग्रेस के मित्र कह रहे हैं ना,
देखिए आप भी इमरती मत
होमगार्ड का तो पैसा खा गए आप लोग,
ये, ये जो कांग्रेस, ये जो
तलिए।
होमगार्ड का तो पैसा खा गए, कमिश्नर को आप छोड़ेंगे?
कांग्रेस के मित्र कह रहे हैं ना, इन्होंने कहा है कि हमें कोई
कमिश्नर को छोड़ेंगे?
अरे रिटायर्ड
दिक्कत नहीं है।
होमगार्ड का तो पैसा खा गए
और ये जो, ये जो बसपा,
ipsofficer बैठे हैं,
पूरे प्रदेश में।
ये जो, ये जो,
रिटायर्ड आईपीएस ऑफिसर ने भी कहा कि सुधार
और जिस
ये जो,
की जरूरत है, जो पुलिस
ईमानदार अधिकारी ने होमगार्ड के भ्रष्टाचार की बात उठाई
ये जो, ये जो
रिफॉर्म जो
उसे आपने
बसपा की
सुझाए गए हैं
सस्पेंड
मिसाल दे रहे हैं ना,
उसको पूरी तरह से
कर दिया। आप
मैं बताना
पहले आप
भ्रष्टाचारियों का साथ देते हैं।
चाहता हूं कि बसपा की मिसाल के लिए
लागू कीजिए।
आप जो है क्या commissionersystem लागू करेंगे?
इनकी, इनकी राष्ट्रीय अध्यक्ष जमानत पर है।
आपको जनता ही रिटायर कर देगी, ये देश की, प्रदेश की जनता आपसे आज ही जा चुकी है और ये जनता तय कर चुकी है 2022 में ये प्रदेश की जनता आपको रिटायर कर देगी।
ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए की वो नीट का पैसा आपसे मांगा जा रहा है। आप प्रदेश से भागिए नहीं। आपकी कानून व्यवस्था ये थी कि आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष आज भी जमानत पर है।
ना आप कमिश्नर के लायक रहेंगे, ना आप होमगार्ड के लायक रहेंगे।
ऐसी राजनीति की आपने।
आप देखिएगा।
आप होमगार्ड का सवाल उठा रहे हैं, आप इस लायक नहीं है। आपने इतना बड़ा घोटाला किया UP में।
हो गया हो गया, अब दे दिया, वक्त दे दिया ना थोड़ा सा, दे दिया
अरे आप आज भी
प्रमुख
देवेंद्र
सामना कर रहे हैं
जी,
देवेंद्र
मुकदमे का। अरे
जरा होश
जी, दे दिया।
आज भी आप अदालत
में बात
धर्मवीर जी
से जमानत पर
करिए,
आपको भी दे दिया, अजय जी को भी दे
है। मैं बिल्कुल होश हवास में
जरा होश में बात
दिया, हो गया,
कर रहा हूँ।
करिए।
कोई भी
वन टू वन कर लिया, हो
सुप्रीम कोर्ट
नेता भारतीय जनता पार्टी का
गया हो गया।
क्या कह रहा है,
जमानत पर नहीं है,
चलिए चलिए प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़
हाई कोर्ट क्या कह
साफ़ राजनीति
प्लीज़ अरे
रहा है, प्रदेश
कर रहा है, स्पष्ट
कहाँ चले जाते हैं?
की जनता क्या कह रही है।
राजनीति कर रहा है, और यही राजनीति
अरे कहाँ चले
ये
करने का तरीका
जाते हैं सर?
रावण राज कब तक चलेगा
होता है।
बस बस बस।
आपका?
आप कोई सी भी पार्टी सवाल उठाने लायक नहीं है।
ये रावण राज कब तक चलेगा आपका? ये रामराज नहीं है।
सब पे डूबे हुए हैं, कीचड़ में सने हुए
हर मुद्दे को डाइवर्ट
अच्छे दिन,
हैं।
करना, हर मुद्दे को
अच्छे दिन सिर्फ
इसलिए
डाइवर्ट करना,
बीजेपी वालों के आए हैं,
गलत भाषा का इस्तेमाल
हर मुद्दे को डाइवर्ट
जनता के अच्छे
कहीं पर बैठ कर
करना ज़रूरी
दिन नहीं आए हैं।
ना करें, डिबेट में बैठकर
होता है, ज़रूरी होता है क्या?
ये जनता जवाब मांग रही है,
ना करें। मैं आपको इस बात की हिदायत देता हूँ,
ज़रूरी होता है। धर्मवीर चौधरी और
ये जनता जवाब मांग रही
क्वेश्चन
देवेंद्र प्रमुख, प्लीज़
है।
टू क्वेश्चन बात करें,
ये बाबा साहब के
प्लीज़
आपको आंसर दिया जाएगा
संविधान से आप प्रदेश और
प्लीज़
और तर्क के साथ दिया जाएगा।
देश को नहीं चला रहे हैं।
प्लीज़
ये
लेकिन किसी पर
सुन लीजिए।
मनुस्मृति से देश को चलाने की बात ना करें।
आप सवाल उठाओगे तो सवाल सुनने की
पेशेंस नाम की चीज़ नहीं है, पेशेंस
आपके,
क्षमता रखनी पड़ेगी।
नाम की चीज़ नहीं है।
आपका कोई भी कार्य ऐसा
हो गया धर्मवीर जी,
तीन उंगली एक ही
नहीं है
हो गया
तरफ़ उठती है।
जो जनता के हित में
हो गया।
तीन
हो,
मैं डिबेट को आगे ले जाऊँ, मैं
तीन।
चाहे वो commissionersystem हो, चाहे वो कोई दूसरा सिस्टम हो।
डिबेट को आगे ले जाऊँ। धर्मवीर चौधरी, धर्मवीर चौधरी, क्या मैं डिबेट को आगे ले जाऊँ विथ योर परमिशन?
नहीं नहीं, मैं तो प्रमुख जी की बात का जवाब दे रहा हूँ कि ये जनता आज ही जा चुकी है बीजेपी के कुशासन से।
ना ना, आप मुझे परमिशन दें तब मैं ले जाऊँ। किसका जवाब दे रहे हैं, किसका जवाब दे रहे हैं सर? यहाँ आप किसके लिए अकाउंटेबल हैं?
ये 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 जनता जिस दिन धर्मवीर चौधरी जी आ जाएगी तो जनता की अपनी ताकत है, वो खुद हटा सकती है।
प्लीज प्लीज एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। यहाँ बैठे तमाम पैनलिस्ट, यहाँ बैठे तमाम पैनलिस्ट किसके लिए अकाउंटेबल है?
आप लोगों के चिल्लाने से नहीं
प्लीज
एक एक करके
बदलेगी
प्लीज देवेंद्र प्रमुख, प्लीज
आपके हाथ से महाराष्ट्र निकल गया, हरियाणा में आपकी स्थिति
ये आपकी गलतफहमी है,
प्लीज,
खराब हो गई, झारखंड
ये
हो गया,
निकल गया,
गलतफहमी है आपकी,
हो गया, दे दिया मौका।
दिल्ली आपके हाथ से जाने वाला है।
ये आपका सपना हो सकता है।
आगे आपकी
मुझे तरस आ रहा है आपकी
क्या हो रहा है ये?
दुर्दशा होने वाली है,
सोच पर। अरे आप कहीं खड़े होने लायक
धर्मवीर चौधरी,
आगे आपकी दुर्दशा होने वाली है।
नहीं है। हम पिछहत्तर परसेंट इस
धर्मवीर चौधरी
ये जो बाबा साहब ने वोट का अधिकार दिया है ना,
देश में राज कर रहे हैं, पिछहत्तर परसेंट
कंटिन्यू बोलते रहेंगे, कौन
इससे आपको
पिछहत्तर परसेंट जनता
समझेगा सर?
जनता
मुद्दों
हमारे साथ खड़ी
रिटायर
पर बात ही
है
कर देगी।
नहीं करना चाहते आप लोग।
और आप लोग सपने देख रहे हैं।
आप जो है वहीं पहुंच जाएँगे दो की स्थिति में, दो
मुझे मुझे हास्यप्रद लगता है आपका
मुझे हँसी
की स्थिति में पहुंच
प्रसंग
आ रही है वाकई में,
जाएँगे आप।
धर्मवीर चौधरी जी कि ये जनता आपको जूते मारकर प्रदेश से निकाल रही है,
मुझे हँसी आ रही है, नाराजगी भी नहीं होती है। कभी कभी देख के लगता है ये क्या है,
श्वेता जी,
जूते मारकर
क्या है सर,
दस दस सीटें
देश से भेज रही है,
क्या है, क्या
जीतने का काम
और फिर भी तुम,
है?
श्वेता
उत्तर प्रदेश की
अरे तुम्हें
आप लोगों की डोर किसके
बहन कुमारी
चार सौ नहीं दिख रही,
हाथ में है?
मायावती जी के नेतृत्व
दस सीटों
कौन नचाता रहता
में
से तुलना कर रहे हो।
है?
किया है और
क्यों नाचते रहते हैं,
अरे तुम दस तीनों से तुलना कर रहे हो
ये देश की जनता ने, प्रदेश की जनता ने
क्यों नाचते रहते हैं?
और चार सौ सीटें
हमको
पपेट शो है सर,
नहीं दिख रही आपको।
आशीर्वाद दिया है कि हम विरोध करें डट करके आपका।
सर पपेट शो है, ये पपेट शो है क्या? Dharmveer Chaudhary, is it a puppet show और व्हाट? आप लोगों की डोर कहीं और है क्या, किसी और के हाथ में? जैसे नचा रहे वैसे नाच रहे। यहाँ क्वेश्चन पूछने के लिए एक एंकर बैठी है, थोड़ा सा तो ख्याल रखिए सर। एक मिनट का मौका दे देती हूं मैं, जब अरोड़ा जी बोल रहे थे मैंने मौका दे दिया, थोड़ा लड़ लीजिए आपस में, पार्टी वाले देख ले आप लोगों के कि आप लोग अच्छे प्रवक्ता हैं, आपको भी मौका दे दिया, अब थोड़ा आगे ले जाने दीजिए डिबेट को।
नहीं, हम तर्क के साथ लड़ते, हम बिगड़ तर्क के श्वेता जी कभी नहीं लड़ते, हमारे पास तर्क है लड़ने का।
बस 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 बस, आप राजस्थान ना जाते ना, आप राजस्थान ना जाते। मैंने बोला सर, मैंने सवाल किया आपसे, आप अकाउंटेबल
नहीं, क्यों राजस्थान में क्यों छोड़
अरे राजस्थान के जो सवाल उठाने वाले लोग हैं, वो अपने गिरबा में नहीं झाकेंगे।
किसके लिए हैं? प्लीज़ प्लीज़ नहीं, मैंने उनको रोका, मैंने उनको रोका, बस हो गया सर, प्लीज़ टाइम वेस्ट मत कीजिए, टाइम वेस्ट मत कीजिए, पूछ ले।
पाकिस्तान जाऊँ क्या मैं? पाकिस्तान की बात करूँ, बांग्लादेश की करूँ, उन सैनिकों की करूँ जिनके सर आज तक नहीं मिले।
उत्तर प्रदेश की करो, उत्तर प्रदेश की करो, उत्तर प्रदेश की।
बताइए
आज तो नोएडा और
पूरा देश
आप कहाँ करूँ?
लखनऊ की बात हो रही है।
प्रश्न है उसका उत्तर उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश की बात करो,
मैं तैयार हूँ, मैं राष्ट्रीय मुद्दे पर आने को तैयार हूँ,
अरे राष्ट्र मुद्दे,
अपनी
जहाँ ये चाहेंगे
राष्ट्र मुद्दे,
संघ सरकार की बात करो
मैं जाने के लिए
आज ये
आप।
तैयार हूँ।
मुद्दा है, आप किसी और मुद्दे पे बोलेंगे।
ये लोग बात करते हैं संसद में और पाकिस्तान का जिंदाबाद का नारा लगाते हैं और जेआईयूबी में समर्थन करते हैं जब हंड्रेड पुलिस वालों की आंख फूटती है।
फिर संसद पहुँच गए, ताज्जुब लग रहा है देवेंद्र जी, मुझे ताज्जुब लग रहा है। आप क्या बोल रहे हैं, आप क्या बोल रहे हैं?
तो इन पर इन पर बात नहीं की जाएगी, यह मुद्दा नहीं है क्या?
नहीं, आप क्या बोल रहे हैं, आप क्या बोल रहे हैं?
उठाया नहीं जाएगा ये, इसका जवाब देना पड़ेगा इन लोगों को।
आज मुद्दा क्या है सर? आ, नहीं नहीं, आप क्या
इन्होंने UP
श्वेता जी,
बोल रहे हैं? आप क्या, एक मिनट बोल, आप आप और देर टाइम लेना चाह रहे हैं, आप और टाइम लेना चाह रहे हैं, आप और टाइम वेस्ट करना चाह रहे हैं देवेंद्र प्रमुख, प्लीज, आप क्या और टाइम वेस्ट करना चाह रहे हैं?
में हंड्रेड लोग मरवा दिए एनआरसी और सीएजी पर, सीएए पर, इनको पता नहीं है। अरे आप बहस करो हमसे, हम बताएँगे एनआरसी का मतलब आपको क्या नुकसान हो रहा है आपको।
प्लीज, हो गया, एक मिनट, मैं डिबेट आगे ले जाऊँ ना ले जाऊँ, आप बता दीजिए सर, आपको जरूरत है डिबेट कंडक्ट करने के लिए किसी की जरूरत है क्या?
श्वेता जी,
आप किसी के सवाल का जवाब देने बैठे हैं या फिर आप चाहते हैं कि मैं 10-10 मिनट का टाइम अलॉट कर दूँ, मैं यहाँ बैठी रहूँ मूक दर्शक बनके, आप लोग अपना भाषण दें और चले जाएँ? आप मुझे जवाब दे दीजिए।
आप विशेषज्ञ से ज्यादा राय ले तो अच्छा रहेगा।
तो मैंने पूछा तो मैं अनिल मिश्रा के बाद ही आई थी आपके पास।
हाँ जाइए ना, आगे बढ़िए आप।
जी, मुझे बोलने का मौका दिया जाए।
पवन सोम, माफ कीजिएगा सर, नजर नहीं गई, लेकिन मैं आपका इंट्रोडक्शन करा चुकी थी।
जी जी जी
लेकिन हालात देख रहे हैं सर, एक अच्छी, या तो आप बोलिए कि सकारात्मक कदम है, इसे इन सुधारों के साथ लाना चाहिए जो अभी अनिल मिश्रा कह रहे थे, आप अगर सुन रहे होंगे तो। लेकिन क्या लगता है, क्या इससे छवि पुलिस की बदल जाएगी? जिस तरह UP में कानून व्यवस्था हो रखी है, ये पायलट प्रोजेक्ट के तहत दो शहरों में ये ट्राई किया जाएगा, तो क्या इससे छवि बदलेगी? ये सकारात्मक कदम कह सकते हैं क्या, या फिर इसमें भी सुधार की जरूरत है? जो ओपी सागर जी यहाँ बैठे हैं, रिटायर्ड आईपीएस, वो कह रहे थे कि कुछ जो पुलिस रिफॉर्म्स की बात कही गई थी उसको कहीं ना कहीं लागू करने की जरूरत है।
जी। और जैसा कि हम लोग अगर इस परिप्रेक्ष्य में देखते हैं कि जो कमिश्नरी सिस्टम है वो कैसे काम करेगा, क्या वो पुलिस की छवि को बदलेगा या तो जो लॉ एंड ऑर्डर है उसको बदलेगा, तो सबसे पहले हमें ये समझना चाहिए कि यहाँ पर सबसे पहले कोई एक आईजी स्तर के रैंक के अधिकारी होंगे, उनके उनके नीचे जो हैं वो चार जो हैं कप्तान लेवल के जो हैं वो अधिकारी रहेंगे।
डीआईजी आईजी, हाँ। जी।
लेकिन इस पूरे सिस्टम में हमें ये देखना पड़ेगा कि पुलिस के जो रिफॉर्म की बात हम लोग पहले से करते रहे हैं, जब तक पुलिस अपने मेंटल हेल्थ के साथ में काम नहीं करी, क्योंकि जैसे 24 बाई 7 की बात हो रही थी तो ये बात सत्य है कि 24 बाई 7 पुलिस का कार्य है।
जी। जी।
उस कार्य को करने के साथ साथ उनको मेंटली प्रेशर है, उनके ऊपर मेंटली बहुत ज़्यादा प्रेशर है, वो जुडिशरी को भी उनको बताना है, उनको सरकार के प्रति भी जवाबदेह हैं, वो अपने अधिकारियों के प्रति भी जवाबदेह रहते हैं। लेकिन ऐसे में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर ये सिस्टम जब आएगा तो जैसे कि आप मुंबई में देखेंगे, हैं, मुंबई में वहाँ पर जो कमिश्नर हैं उन्हीं के अंडर में आबकारी लाइसेंस की जो दुकानें हैं उनका भी लाइसेंस वहीं से दिया जाता है। उसके साथ साथ जो शस्त्र के जो लाइसेंस हैं वो भी वहीं पर दिए जाते हैं। लेकिन गुड़गांव में जब हम आते हैं तो गुड़गांव में वो अधिकार जो है उस व्यवस्था को, उस सिस्टम को नहीं दिए गए हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये उठता है कि यहाँ पर किस तरह की कमिश्नर मॉडल की बात हो रही है, या तो जो गुड़गांव में पहले से चल रहा है उस तरह का, या तो मुंबई में है उस तरह का। दूसरा, रिफॉर्म जब हम पुलिस की बात करते हैं तो यस करेक्ट, अगर हमने बिना पुलिस में रिफॉर्म के इसको लागू कर देते हैं तो इससे बिल्कुल वैसी स्थिति।
सब बेसिक डिफरेंस बताइए, क्योंकि एक कंफ्यूजन है, छोटा सा दूर कर लूं।
जी हाँ,
गुरुग्राम में आर्म्स एंड लाइसेंस तो है देने का अधिकार कमिश्नर के अंदर ही,
आ, किसको? नहीं, वो कमिश्नर के अंदर में नहीं है। वो एक्चुअली क्या है कि वो केवल मुंबई में है, वो गुड़गांव में नहीं है।
लेकिन सर ये साइट तो यही कह रही थी कि गुरुग्राम में एक्साइज इज डिफरेंट, ईओडब्ल्यू है गुरु, गुरुग्राम में एंड आर्म्स एंड लाइसेंस भी।
नहीं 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 नहीं,
ये एक कंफ्यूजन, एक पॉइंट है सर, क्योंकि जी
ई ओ करेक्ट करेक्ट करेक्ट। मैं बत, मैं ये थोड़ा क्लेरिफाई करता हूं कि जो गुड़गांव है, गुड़गांव में आबकारी और जो बाकी आपके सस लाइसेंस वगैरह हैं वो अभी भी जो है कमिश्नर के अंडर में नहीं आ रहे हैं, जैसे कि मुंबई में आते हैं।
जी जी वो वो मैजिस्ट्रेट के अंदर आता है जी, लेकिन आर्म्स मैंने देखा था सर,
जी जी जी, मुंबई में आते हैं, लेकिन गुड़ नहीं नहीं यहाँ नहीं है, गुड़गांव में नहीं है अभी सिस्टम, लेकिन करेक्ट करेक्ट मुंबई में है, लेकिन दोनों सिस्टम जो है बिल्कुल अलग अलग हैं।
आर्म्स मुंबई में तो है, आर्म्स है जी।
अच्छा, दूसरी बात, जब हम लोग देखेंगे कि जब लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति आती है तो उस वक्त हमें सेंट्रलाइज केंद्रीय सिस्टम चाहिए होता है कि जहां पर हमें छोटी छोटी चीजों के लिए डीएम के पास जाकर उसके लिए अप्रूवल ना लेना पड़े, क्योंकि उस वक्त लॉ एंड ऑर्डर में हमें बहुत रैपिडली लेने होते हैं सारे फैसले। तो एक तरह से देखा जाए तो ये रिफॉर्म अच्छा है, कमीशन सिस्टम अच्छा है, लेकिन वो पुलिस रिफॉर्म के साथ में होना चाहिए, उसको अकेले से एकदम से लागू नहीं करना चाहिए। हालांकि पायलट प्रोजेक्ट है और पायलट प्रोजेक्ट में ये देखा जाता है कि क्या ये यहां पर काम कर रहा है, अगर वो काम करेगा तो उसको फिर रेगुलर कर दिया जाता है।
रिफॉर्म्स के साथ आप भी ये मान रहे हैं जो ओपी सागर भी कह रहे थे, लेकिन सवाल ये भी उठ रहा है कि पावर का गलत इस्तेमाल।
जी जी।
ओपी सागर जी, पाव, आप कह रहे थे पावर पूरी तरीके से देनी चाहिए, लेकिन यहाँ आपने सुना कि दो तरह के मॉडल की बात हो रही है और गुरुग्राम का मॉडल अपनाते हैं या महाराष्ट्र का। आप क्या कहेंगे सर कि कौन सा बेहतर होगा? क्योंकि आप तो ये कह रहे हैं कि पावर पूरी तरीके से दी जाए तो पूरी तरीके से दी जाए। दूसरी बात, पावर के गलत इस्तेमाल को फिर कैसे रोका जाएगा?
देखिए, मैंने पहले भी कहा था श्वेता जी, पावर अगर देना है तो पूरी पावर दी जाए।
मतलब महाराष्ट्र का मॉडल फॉलो करो।
महाराष्ट्र मॉडल जो है, और उसी पे ही ज़्यादा शायद विचार चल रहा है, महाराष्ट्र मॉडल ही अगर अगर एट ऑल UP में कमिश्नर policesystem लागू होता है, पायलट प्रोजेक्ट की तरह दो शहरों में लागू होता है, तो वो महाराष्ट्र पैटर्न पे ही लागू होगा, जैसा कि अंदाज़ा लगाया जा रहा है। और जहाँ तक है, देखिए, हम जो कंप्लेंट सिस्टम है उसको बहुत अच्छा तरीके से डेवलप करना पड़ेगा और बहुत निष्पक्षता से जांच, क्योंकि अभी तक जो सिस्टम है वो सिस्टम वो कमिश्नर policesystem में भी होगा, जिसकी शिकायत होगी उसी थाने में उसी चौकी में पहुंच जाएगी शिकायत, तो वो अपनी शिकायत को क्या करता है?
लेकिन सर दिल्ली पुलिस पे तो इतने आरोप लग रहे हैं, अब बताइए सर। ओ नहीं, ये तो ये तो सिर्फ पुलिस की बात हो गई ना सर, लेकिन देखिए अब दिल्ली के हालात हमने देखे किस तरीके से पुलिस को लेकर, पुलिस और स्टूडेंट प्रोटेस्ट के बीच में पुलिस की क्या छवि बन गई थी।
हाँ,
अब इस तरह का कमिश्नरी अगर लागू रहेगा तो फिर पावर के गलत इस्तेमाल, यहां पे भी इस तरह की चीजें देखने को मिलेंगी।
देखिए, पुलिस को वहाँ पर भी कुछ जगह पुलिस को भेजा इस्तेमाल किया गया, इसमें कोई दो राय नहीं, जैसा कि हम लोग वहाँ के वीडियोस मिले हैं, ऑडियोज़ मिले हैं, तो ये भेजा इस्तेमाल रोकने के लिए तो मैंने कहा ना, जो कंप्लेंट सिस्टम है, हमारे जागरूक लोग हैं, आज आरटीआई काम कर रही है, आज जो है और सारे जितने भी कोर्ट्स हैं, खासतौर से जो हायर कोर्ट्स हैं, वो सब बहुत ज़्यादा विजिलेंट हैं।
चेक एंड बैलेंस तो खत्म हो जाएगा ना सर?
तो उनके पास जाने के पे नहीं, फेवर में मैं
नहीं सर, आप फेवर में तो रहेंगे सर। देखिए आप कहीं ना कहीं तो सर, सर जॉब करते करते ये कहते हैं ना रगों में आ जाता है। अब जैसे हम मीडिया का जॉब करते करते हमारे रगों में आ जाता है सवाल पूछना।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, लेकिन हम आप ये ये बताइए,
तो मैं यहाँ check and balance, Anil Mishra ji आपको लगता है जो ओपी सागर जी कह रहे हैं कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, पूरा अधिकार भी मिल जाए तो कुछ जगह पे होते हैं लेकिन कोर्ट्स उसमें हस्तक्षेप करती है, ये करती है, लेकिन चेक एंड बैलेंस तो होना चाहिए ना सर, ये तो बहुत बेस्ट तरीका है,
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल चेक एंड बैलेंस तो बहुत जरूरी है और यहाँ पर खत्म हो जाएगा अगर इस तरह की प्रणाली आपस में लागू की।
लेकिन यहाँ तो खत्म हो जाएगा।
देखिए, कमिश्नरी प्रणाली एक तरह से मेट्रोपॉलिटन सिटीज का है और उसका जो एक इस वर्ड को यूज किया जाता है तो वहां ये माना जाता है कि 90% ज्यादा एजुकेटेड लोग और सब मोस्टली जॉब वाले, अपने राइट्स को समझने वाले, अपनी राइट्स को लड़ने वाले लोग होते हैं।
जी हाँ, कॉन्सेप्ट तो यही था।
तो उन शहरों में तो फिर भी अगर जरा सा पुलिस कदम, कोई गलत कदम उठाती है तो उसकी रिएक्शन में लोग खड़े हो जाते हैं। लेकिन अभी UP की वो सिचुएशन नहीं है।
हमने बेंगलुरु में देखा सर किस तरीके से किया।
मैं मैं कहता रहा हूं ना कि UP में अभी वो सीन नहीं है। या जैसा एक उदाहरण देखिए बेंगलोर, बेंगलोर में भी कमिश्नरी सिस्टम है, देखिए किस तरह से वहां आवाज उठी, पुलिस ने सही किया कि गलत किया, लेकिन चेक एंड बैलेंस वाली जो पोजीशन है, फिर वही होगा कि एक एक कदम पर कोर्ट, एक एक कदम पर कोर्ट, और कोर्ट निश्चित रूप से न्याय करती है, लेकिन कोर्ट के प्रणाली में भी इतना टाइम लगता है कि चीजें पेंडिंग होने लगती हैं। तो इन चीजों को अगर इस तरह से बैलेंस किया जाएगा तो फिर मैं नहीं समझता कि जो रिजल्ट चाहते हैं, जिस कारण से कमिश्नरी प्रणाली लागू की जाने का प्रयास किया जाए, उसका रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो अगर आपको लागू करना है तो निश्चित है पुलिस में एक पुलिस की जो एक साख है उसको सुधारनी पड़ेगी। आप उसको कह रहे हैं ना कि एक पायलट प्रोजेक्ट, मुझे लगता है कि अगर करना है तो लखनऊ, नोएडा जहां भी लगाते हैं, एक ऐसे एक ईमानदार कर्तव्यनिष्ठ अधिकारियों को ढूंढ ढूंढ कर वहां पर उनके नियुक्ति की जाए और उन दो, दो हो जिला हो या तीन जिला हो, वहां पर उनके कार्यों को दिखाते हुए एक एग्जाम्पल पेश करके शायद उत्तर प्रदेश या पूरे देश के अन्य जिलों में इसकी एक परिपाटी की शुरुआत की जा सकती है।
इसे एक मतलब उसमें आ, कहीं ना कहीं ये पूरी जो आ, पुलिस प्रणाली है उसमें भी सुधार हो जाएगी और बि, बिल्कुल आ,
वो बिना उसके नहीं संभव है, बिना उसके तो देखिए नहीं संभव है, क्योंकि पुलिस यही रहेगी। बस मैंने पहले भी कहा था ना, कमिश्नर के केवल लगा देने से या चार आईपीएस और लगा देने से, आज भी तो देखिए ना,
मनोदशा भी वही रहेगी और कहीं ना कहीं ज्यादा विरोध बढ़ जाएगा सर, जैसे दिल्ली में हम देख रहे हैं वैसे नोएडा की हालत भी हो जाएंगे।
अरे मैं बताता रहा हूं
और
श्वेता जी, आप ये कहने का है कि हम एक कमिश्नर होगा एडीजी रैंक का, उसके बाद दूसरा चार आईपीएस, आप अभी भी देखिए एसपी सिटी अलग होता है, एसपी देहात अलग होता है, तो इस तरह करके चार वरिष्ठ अधिकारी तो हमारे यहाँ ऑलरेडी बैठे रहते हैं।
जी हाँ,
तो अधिकारी बढ़ाने से या नियम नियम सब कुछ वही रहे, केवल नाम बदल लेने से नहीं होता है। पुलिस रिफॉर्म सबसे मस्ट है। पुलिस के साथ बैठकर उनका साइकोलॉजिकल भी, उनका सोशियो भी, उनका एक जिसको कहते हैं कि इको भी, जो जो प्रॉब्लम्स हैं उसको जब तक सरकार नहीं समझेगी, उनकी बातों पर नहीं ध्यान दिया जाएगा, तब तक मैं नहीं समझता पुलिस से जो उम्मीद की जा रही है वो रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा। वो कमिश्नरी लगा लें या पूरे प्रदेश में एक कह दें कि सिस्टम लागू कर दें, मुझे नहीं ऐसा लगता है कोई रिजल्ट देखने को मिलेगा।
सुन रहे हैं देवेंद्र जी? सुन रहे हैं? अब तो एक्सपर्ट की राय ले ली है, अब इनके सवाल का जवाब दे दीजिए कि ये जब तक ये चीजें नहीं होंगी, जब तक ये सुधार नहीं होगा, बस नाम बदल देने से, वो तो ऐसा हुआ जैसे कि एडवर्टाइज में करते हैं ना सर, मार्केटिंग का ये फंडा होता है कि पैकेजिंग चेंज कर दी, अंदर का माल वही है।
देखिए मैं, देखिए श्वेता जी, एक चीज आपको बताना चाहता हूं कि आप जितना एडवांस चल रहे हैं उसका इंतजार कीजिए। अभी सरकार जो करने जा रही है वो आपकी टेबल पर नहीं भेजा उन लोगों ने। आप सलाह देने के हकदार हैं, इस पर त्रुटि काटने का समय अगली डिबेट्स में आएगा। अभी स्वागत योग्य बात है और सर ने कहा, दोनों सर ने कहा, अच्छी बात है कि उन्हें एक पैटर्न की जरूरत है, वो कौन से पैटर्न पे चाहते हैं और सरकार कौन से पे कर रही है, ये सरकार का काम है, उसको करने दीजिए। और जिस दिन ये क्लियर हो जाए आप इस पर डिबेट्स कीजिए दोबारा, फिर इसकी कमियां और खमियां दूर करने की बात करेंगे।
अरे तो अगर कोई काम होने से पहले, सर एक बात बताइए, कोई का, कोई काम होने से पहले अगर एक सलाह मशवरा, यही तो आरोप लगते हैं सर, यही आरोप लगते हैं कि सुनना नहीं चाहते हैं, यही आरोप लगते हैं बीजेपी पे कि आप सुनना ही नहीं चाहते हैं।
लेकिन होने दीजिए, आज जो चीज स्वागत की बात है, देखिए जिसका स्वागत करना चाहिए उसका कीजिए। अगर अच्छी बात कोई हो रही है तो क्या स्वागत करने में भी, स्वागत कर, स्वागत करने में भी कुछ घटता है। मैं देखिए, मैं एक चीज और क्लियर करना चाहता हूं श्वेता जी, आपके साथ साथ विपक्ष नहीं, विपक्ष विप,
स्वागत योग्य आपने पहले कहा, फिर कहा आज आप मत बात कीजिए, पहले होने दीजिए। अरे पहले होने से पहले अगर आप सुन लेंगे, बजट आने से पहले प्रधानमंत्री सुझाव मांग रहे हैं, वही काम आज कमिश्नरी लागू होने से पहले अगर सुझाव यहाँ एक्सपर्ट्स दे रहे हैं तो आपको सुनना नहीं है, पहले लागू हो जाने दीजिए।
नहीं सुन रहे हमने, हमने कहा मैंने किया है, हमने, हम आपके डिसीजन, आपने हमसे क्वेश्चन किया है कि आप इसमें, आप इसमें जब कोई डिसीजन आया नहीं है, जब कोई डिसीजन इसमें आया नहीं है तो इसको डिसीजन को कैसे आप ऑन ओपन,
नहीं नहीं, आप क्या करें, पहले लागू हो जाने दीजिए फिर बहस करेंगे। सुनना बंद कर देंगे ना सर, सुनना बंद कर देंगे तो हालात ऐसे ही होंगे, आपके अच्छे डिसीजन के खिलाफ भी जनता खड़ी रहेगी, उनमें अफवाह फैलाई जाएगी। सर तो बात तो तभी होगी ना, शायद शायद इस यही चर्चा सरकार तक पहुंचती है। ये डिबेट्स बैठ के हम आप, हम मेरे और आपके लिए नहीं हो रहा है।
सरकार सारी चर्चा करती है, सरकार के पास विशेषज्ञ के तौर पे बुद्धिजीवी वर्ग है, आईएएस पीसीएस लॉबी है, सब चीज है, और सरकार वो
बदले जाते हैं ना फैसले, बदले जाते हैं ना।
वो तो यहाँ
डिसीजन करती है
सतहत्तर
भी बैठे हैं बुद्धिजीवी,
जो, जो सरकार,
छिहत्तर में क्यों नहीं लागू हो गया,
पूर्व आईपीएस बैठे हैं यहाँ पे ना।
सुनिए, जो सरकार को, सरकार के साथ साथ प्रदेश को, इस देश को और बड़ी बहुसंख्यक में इस देश के नागरिकों की जरूरत है, उस काम को सरकार करने का काम करती है।
2018 में क्यों नहीं लागू हो गया है? तत्कालीन राज्यपाल राम नाईक ने कहा था उस समय क्यों नहीं लागू हो गया? बदलते हैं ना चीजें। सुनना नहीं चाहते हैं आप लोग, सुनना नहीं चाहते हैं। Have patience.
सरकार को अपने काम करने दीजिए, और जब सरकार में कोई त्रुटि या कमी निकालनी है तो उस काम के बाद आपको निकालने का लोकतांत्रिक तरीके से एक अधिकार है, उस अधिकार का आप उपयोग कर सकते हैं।
अजय अरोड़ा जी, पावर का गलत इस्तेमाल कैसे रोकेंगे? अगर कमिश्नरी लागू हुआ, रिफॉर्म्स होंगे नहीं तो पावर का गलत इस्तेमाल नहीं होगा, क्या लगता है?
लेकिन इस समय अच्छे काम का स्वागत करने की स्थिति में है, स्वागत
अजय अरोड़ा,
प्रमुख जी मेरी बारी अब।
करिए आप।
ये तो तय हो गया यहाँ बैठे हुए ओपी सागर जी, अनिल मिश्रा जी, सोम जी।
मैं समझ गया आपकी बात बोलने से पहले।
इन्होंने एक मिनट एक मिनट, आप आपके बीच में प्रमुख जी आपके बीच में बोला नहीं, आप तो बड़े बुद्धिजीवी कटाक्ष ही कर रहा, आप तो बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, आप तो इतनी धीरे आवाज़ में बात करते हैं, आप बड़ी शालीनता से बात करते हैं, मुझे मालूम है आपके बारे में, मैंने सुना आपके बारे में, बड़ी शांति से बात करते हैं, बड़े आराम से बात करते हैं, बड़ी सभ्य बात करते हैं, मुझे मालूम है आपके बारे में प्रमुख जी।
आप जो वहाँ बोल रहे हैं ना, उसको मैं कटाक्ष कर रहा हूँ आपके बोलने से पहले। देखिए, आप किसी को घसीटने की कोशिश ना करें इस डिबेट में। अजय जी, मैं बता रहा हूँ आपको कि जहाँ आप करना चाहते हैं वो डिबेट्स को घुमाने की बात है सिर्फ। आप आप ओपी सागर जी की बात कर रहे हैं, यहाँ मिश्रा जी की बात कर रहे हैं। मैंने उनकी बात का तुमसे पहले समर्थन कर दिया है और बहुत अच्छे से कर दिया है और उनकी बात को मान लिया, लेकिन
सुन तो लीजिए, सुन लीजिए, आप सुन लीजिए,
अब मेरी
सपा और बसपा
आप शब्द निकलने तो दीजिए
अच्छा प्रमुख जी, आपका नाम अजय अरोड़ा
या, या
देवेंद्र
क्या आज से?
कांग्रेस, इनके लिए बोलने के
जी, आप सुन तो लीजिए।
श्वेता जी,
अरे अब आप क्या,
लिए हम लोग
अजय अरोड़ा कौन है?
अब आप क्या बोलने नहीं देंगे?
बाध्य नहीं है, उस बात को हम सुनना नहीं चाहते।
आप क्या बोलने नहीं देंगे? हो गया, हो गया, चलिए अजय जी।
प्रमुख जी दो तीन लाइन और बोले रटी हुई है, बाद में फिर बात करते हैं। <laughs> ये तो बुद्धिजीवी लोगों ने बता दिया जो बैठे हैं यहाँ पे कि पूर्ण रूप से तैयार नहीं है, और इम्तिहान से पहले मैंने इम्तिहान दिया नहीं, रिजल्ट आ गया, स्वागत कर लो।
नहीं नहीं, बोलिए आप अच्छे से बोलिए, हमने मान लिया।
पहले होमवर्क करते आप, आपने होमवर्क कहीं भी नहीं किया है ना, फिर आप इसमें बोले, आप तो बड़, आप तो कितने शालीन हो, आपकी भाषा में तो मोती छलकते हैं, मोती,
ये आपकी सोच हो सकती है, आपकी सोच हो सकती है ना। हमसे ज्यादा होमवर्क कोई पार्टी इस देश में आज तक करी नहीं है,
अच्छा अच्छा चलिए कंटिन्यू,
आपकी, आपकी
किया ही नहीं है।
कंटिन्यू अजय जी, कंटिन्यू
भाषा में फूल छलकते हैं, फूल।
नहीं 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 नहीं, हमसे ज्यादा होमवर्क,
अजय जी, कंटिन्यू, कंटिन्यू।
आप फिर देखो पीछे बोल रहे हैं ये।
देखिए देखिए, हमसे ज्यादा मित्र कोई होमवर्क नहीं करता,
Devendra ji please, please please
अच्छा बोलिए बोलिए
ये सच्चाई है, ये
सुन लीजिए ना,
बोलिए बोलिए, आप बोलिए,
सच्चाई।
सुन लीजिए, सुन
कुछ
आप बोलिए,
लीजिए, सुनना अच्छा
क्वेश्चन आप ऐसे लाते
आप बोलिए,
होता है सर।
हैं कि तुरंत मजबूरी हो जाती है हमें बोलना।
आप बोलिए, आप बोलते रहिए, बोलते रहिए, कोई नहीं सुन रहा आपको, बोलते रहिए।
सर कहा जाता है कि मुँह से शब्द निकालने से पहले पहले पढ़ लिया करें, सुन लिया करें, इससे ज्ञान बढ़ता ही है।
आपने होमवर्क की बात की, मुझे बताना बहुत जरूरी था कि आप लोगों को हमसे सीखना पड़ेगा कि होमवर्क क्या होता है।
अरे देवेंद्र जी बस, अरे बस
हम तो अच्छा
होमवर्क की मेहरबानी है कि हमें जनतंत्र और लोकतंत्र के हिसाब से
बस बस बस
अच्छा, चलो चलो चलो, प्रमुख जी समझ गया आपकी बात।
बहुमत मिला है और आपका इसका स्वागत
बस
प्रमुख जी शांति
करना चाहिए।
बस अजय जी,
शांति, आपने ये तो बात तय कर दी कि सीखने को जरूरत है। अच्छा ये बताओ प्रमुख जी, राजनीति में सीनियर कौन है? आपको तो जुम्मा जुम्मा कुछ वर्ष हुए हैं, पचपन साल का तजुर्बा है। सीनियर्स हमेशा जूनियर्स को सिखाते हैं, ये तो पहली बात। दूसरी बात,
आजकल के जूनियर्स भी कुछ अच्छी बात बताते हैं। चालीस साल का डीएम बनकर
अब ये कहाँ डिबेट
चलो मुझे जवाब मिल
सत्तर साल
ले जा रहे हैं,
गया, आप जूनियर हो,
के सिपाही को जो है वो,
कहाँ सीनियर जूनियर?
मुझे जवाब मिल गया, मुझे जवाब, मैं यही सुनना चाहता था, मैं यही सुनना चाहता था, आप जूनियर हो।
वो आदेश देने का काम करता है, क्योंकि, क्योंकि मैं बताना चाह रहा हूं ना, आप सुनो ना, आप सुनो ना, जूनियर बनने में कोई, कोई बुराई नहीं है, क्योंकि जूनियर के बाद ही सीनियर बनता है।
अब ये जूनियर सीनियर की लड़ाई कहाँ से आ गई?
मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप मुझे जूनियर मान सकते हैं अजय जी, और छोटा भाई मान सकते हैं, वो भी स्वागत योग्य है।
अरे कहाँ से आ गई, कहाँ से आ गई सर? चलिए, अरे चलिए चलिए जूनियर सीनियर, चलिए
लेकिन जब देश की बात हम कर रहे हैं, ईमानदारी की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ जूनियर और सीनियर नहीं चलेगी, यहाँ ये चलेगा कि किसमें है कितना दम।
श्वेता जी
और मैं क्लियर करना
चलिए, मे, मेरे सवाल का जवाब दीजिए अजय
थर्टी
चाह रहा हूं कि
जी।
सेकंड, श्वेता जी मेरी बात,
इस देश की जनता ने
पावर का गलत
श्वेता जी मेरी बात
हमको
इस्तेमाल, पावर
रह गई थी।
जनादेश दिया है,
प्रमुख जी, प्रमुख जी,
के गलत इस्तेमाल का अंदेशा बना
हमको ताकत दी है, हमको
श्वेता thirty second,
रहेगा।
लोकसभा और विधानसभा दिए हैं, उनका
बस देवेंद्र जी, देवेंद्र
two second, Shweta
डिसीजन हमको
जी बस
मेरी बात रहेगी बीच में।
करने दीजिए, जो गलत चीज है आप उसका विरोध करिए, लेकिन
अरे आप तो कहीं और ले जाते हैं।
नहीं श्वेता नहीं, मैं
देश हित में,
अजय जी आप ना
उसी मुद्दे पे था कि
देश हित में अगर
इमरती तल रहे
ये इन्होंने पलट दिया,
बात करें तो हमें ज्यादा दुख नहीं
हैं आज, आज वाकई में
ये बीच में
होगा।
इमरती तल रहे हैं आप।
बोले, मुझे
कम से कम राष्ट्र हित पर
आप यूँ यूँ
पलटना पड़ा।
आप राष्ट्र के खिलाफ खड़े ना हो।
यूँ बात कहां से कहां चली जाती है।
वो कौन सा दाव खेल रहे हैं तो मुझे दाव का जवाब तो देना पड़ेगा ना।
आज बात कीजिए ना सर कमिश्नरी पर। अरे कौन सा दाव खेल रहे हैं आप, कहां सीनियर जूनियर में चले गए?
वो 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 दाव गलत खेलते हैं, वो राजनीतिक दाव खेलते हैं।
कमिश्नरी पे बात कीजिए ना।
श्वेता, आपने बात की दिल्ली की, मैं दिल्ली पे आता हूं। आपने बात शुरू की थी ओपी सागर जी से।
जी।
पुलिस, आपने कहा ना ट्वेंटी फोर इंटू सेवन इनका मेंटल स्ट्रेंथ, अभी मिश्रा जी बता रहे थे, एडवोकेट साहब बता रहे थे। ये जो पुलिस है <clears throat> केंद्र सरकार के अंडर में आती है। अभी ये वही पुलिस है जामिया में अंदर घुसती है और जेएनयू में जिन नकाबपोशों को बाहर जाने देती है। उनकी मजबूरी है। मैं पुलिस पे आरोप नहीं लगा रहा, पुलिस को नमन करता हूं क्योंकि उनकी नौकरी है। अगर ऊपर से आदेश आता है कि भैया कॉलेज में घुस के छात्राओं को मारो, फिर आप बीच में बोल पड़े।
तभी तो आपके लोगों ने 100 सिपाहियों की आंख फुड़वा दी, यही तो समर्थन है।
सर मैं आपसे क्षमा चाह, अरे प्रमुख जी, प्रमुख जी,
आपकी राष्ट्रीय अध्यक्ष उनके फेवर में, उनके फेवर में जाकर धरना दे रहे हैं।
प्रमुख जी, श्वेता जी, आप जल ग्रहण करो पहले, आप बड़े अच्छे साथी हो मेरे।
अरे आप इससे ज्यादा और क्या करोगे भाई, कैसे बच जाओगे आप बताओ मुझे। आपके नहीं नहीं नहीं, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने जाकर समर्थन किया ना, पुलिस की आंख ही तो फूटी वहां, कितने जवान मरे पुलिस के।
अच्छा बोलिए, आप बोलिए।
आप क्या ज्ञान है UP में आपको?
चलिए हो
देखो प्रमुख जी,
आपने ही तो ये
गया,
प्रमुख जी मेरे बात बोल लेना,
मुद्दा उठाया। देखिए श्वेता जी, ये मुद्दा आया है कांग्रेस की तरफ से, मुझे जवाब देना बहुत जरूरी है कि
मेरे बात बोल लेना प्रमुख जी। आप पहले
तो पूरा सुन तो
आपने जेएनयू की बात की।
पूरे सुन तो लो।
लीजिए सर,
देखिए आप जेएनयू की बात करें तो
आप, आप प्रश्न से
बिना
ईमानदारी से करिए।
पहले उत्तर दे रहे हो।
सुने आप जवाब देने लगेंगे।
अरे मैं तो पुलिस का स्वागत कर रहा हूं भाई,
आप वही पुलिस है, जब जेएनयू में हंड्रेड नंबर की सुनकर स्टूडेंट
अरे तो कांग्रेस की भी
जिस पुलिस की आप बात
पहुंची तो
तो सरकार
कर रहे हो मैं स्वागत
आप लोगों ने कहा कि
रही है,
कर रहा हूं।
पुलिस ने और सरकार ने मिलकर यह छात्रों के साथ अन्याय किया है।
कांग्रेस की सरकार रही है, तो फिर तो यही होगा कि जिसकी सरकार पुलिस उसी की सुनेगी।
और जब पुलिस परमिशन लेकर गई तो आप लोगों ने कहा कि पुलिस देरी से जाती है, पुलिस ने
अच्छा बोलिए,
आज
जान के किया।
बोलिए।
यह है आप लोगों की
देवेंद्र जी,
अच्छा मेरे
सोच।
देवेंद्र जी आज आप मूड में बैठे हैं कि सब बात करेंगे, इस पर बात नहीं करेंगे।
पीछे बोलो भारत माता की, बोलो प्रभु जय, बोलो भारत माता की, बोलो हिंदुस्तान, बोलो मेरे पीछे। जहां तक बात की श्वेता जी पुलिस की, मेरा कहने का ये था उनकी मजबूरी है। अगर वो आदेश नहीं मानेंगे केंद्र मंत्रालय का, गृह मंत्रालय का, उनकी नौकरी चली जाएगी। वो उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया। हमने बार बार कहा पुलिस अंदर चली गई, पुलिस की गलती नहीं थी, जैसे आदेश होगा वैसे पालन किया।
आप UP के बारे में बात कर लीजिए अजय जी, आप UP के बारे में,
इसमें जिम्मेदार गृह मंत्रालय। आपने दिल्ली की बात की,
श्वेता जी, अजय जी को बताओ डिबेट
अरे UP,
दिल्ली का जवाब दिया,
कहाँ है,
UP की
दिल्ली का जवाब दिया मैंने,
फिर मुझे राष्ट्रीय मुद्दे पर
बात कीजिए ना,
मैंने दिल्ली का जवाब दिया, आपने
आना पड़ेगा, फिर मुझे
UP का मैंने
दिल्ली की बात की, मैंने दिल्ली की बात की।
पाकिस्तान की भी बात करनी है और मुझे सैनिकों के बारे में भी बात करनी है, मुझे फौज के भी बारे में बात करनी है, मुझे लॉ एंड ऑर्डर की भी बात करनी है।
बोला चेक एंड बैलेंस के लिए मैंने बोला, मैंने बोला चेक एंड बैलेंस। क्या आपकी सरकार, आपकी, आप मान के चल रहे हैं ना कि कांग्रेस की सरकार दूर दूर तक UP में नहीं है ना?
आप जो है समय का अभाव होते हुए कहोगे कि डिबेट चेंज हो रहा है, लेकिन कर कौन रहा है?
आप मान के चल रहे हैं ना अजय अरोड़ा जी, आप मान के चल रहे हैं, इसीलिए आपको डर सता रहा है। धर्मवीर चौधरी चलिए छोड़ दीजिए, आपको इसी यही डर सता रहा है कि UP में तो हम आने नहीं है तो हम तो बस झंडा उठाएंगे इसके खिलाफ।
अरे देखो कौन, अच्छा इनका, इनका ना इन, श्वेता जी,
धर्मवीर चौधरी आप बार बार कह रहे हैं बहन जी के शासनकाल में ये था वो था, UP की कानून व्यवस्था सबको पता है। अगर आप पहले पोल खुलवाना चाहते हैं तो अनिल मिश्रा जी और पवन सोम से मैं ले लूं राय। ये आज की बात नहीं है सर, उन्नीस सौ सतहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर में भी ये बात उठी थी कि कानपुर में पुलिस प्रणाली, कमिश्नरी प्रणाली लागू हो, लेकिन फिर बिल्कुल ऑर्डर उसके बाद फिर कठिनाइयाँ आई और फिर ये ठंडे बस्ते में तब से सुगबुगाहट चल रही थी। तो इसमें दिक्कत क्या है धर्मवीर चौधरी?
श्वेता जी श्वेता जी श्वेता श्वेता जी, ये जो पुलिस कमिश्नर प्रणाली है, ये अंग्रेजों की व्यवस्था थी, तो वो गोरे अंग्रेज तो चले गए देश को लूट करके।
दिक्कत बताइए।
अब ये काले अंग्रेज जो बीजेपी और आरएसएस के लोग बैठे हुए हैं, जो एक एक संस्थान को बेचने का काम कर रहे हैं और दो कंपनियों को ये पूरे देश को बेच देंगे। एयरपोर्ट इन्होंने बेच दिए, एक अडानी और एक अंबानी।
देखा कहाँ चले गए?
ये ये ये
डिबेट देखा कहाँ चली गई?
अब ये देखिए डिबेट का
ये वो ये वो लोग हैं,
देखा डिबेट कहाँ चली गई?
कौन तर्क रहा है, मेरी समझ में नहीं आ रहा
ये वो लोग हैं जिनको
अनिल जी
कि कौन से तर्क के साथ हमारे
प्रदेश की जनता से,
अनिल जी,
मित्र ये बात
जिनको
डर क्या है?
उठा रहे हैं।
प्रदेश की जनता से कोई लेना
कौन कौन से
मायावती पुलिस
देना नहीं है,
कौन कौन से
कर्मियों को कैसे
जिनको प्रदेश की
अड्डे बिके हैं वो क्लियर
ट्रीट करती थी ये सबने
जनता से कोई
करें।
देखा है,
लेना देना नहीं है।
और
और उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, उत्तर
सबने देखा है सर, सर सबने देखा है। सैंडल उठाने से लेके मुंह मत खुलवाइए,
मैं श्वेता जी एक चीज क्लियर
प्रदेश में
बहुत दयनीय
करना
श्वेता जी
स्थिति।
चाह रहा हूं, मेरे
लॉ एंड ऑर्डर की
आईएएस और
मित्र ये भूल गए
व्यवस्था बिल्कुल
आईएएस ऑफिसर और
कि हम निजीकरण
फेल हो चुकी है।
ipsofficer, उनका ट्रीटमेंट मायावती
कर रहे हैं, बेच नहीं रहे।
उत्तर प्रदेश में कानून
कैसे करती थी सबने देखा।
बेचा
क्या
व्यवस्था नाम की
ऐसा जाता है
यही डर है बसपा को?
कोई चीज नहीं है।
जैसा बहन जी ने UP की मील
बसपा को क्या यही डर है कि सपोर्ट नहीं
आज तीन साल
और
कर रही है अनिल
निकलने
noida की
मिश्रा जी?
के बाद में, आज तीन साल निकलने के बाद में इस प्रदेश की जनता
जमीन को बेचा है और ऑन ईयर आपने ऑडियो के माध्यम से पैसों के
आज
हाहाकार कर रही है
का सौदा
सोच के बैठे हैं,
और
आपके
आज सोच के
इस देश
चैनलों पर चल रहा है।
बैठे हैं कि डिबेट किसी
का, इस प्रदेश का किसान
तरीके से
और एंगल पे ले जाना
जो
बेचा जाता है धर्मवीर
है।
है मर रहा है और गाय और सांड उसकी फसलों को नष्ट कर
जी, ऐसे नहीं जैसे हम कर रहे हैं।
देवेंद्र
आप सवाल नहीं
रहे हैं।
जी क्या हो जा रहा है आपको?
उठा सकते, आप इस लायक
देश में
बीच बीच में क्या हो
नहीं है
अशांति है।
जा रहा है
ये लोग सीएए का कानून
कि आप क्वेश्चन उठा सके। पहले
सर?
लेके आते हैं,
आप अपने आप को
वक्त कम है मेरे पास।
ये लोग एनआरसी का कानून लेके आते हैं, ये किसी से सलाह
आपको क्लियर करके आए और इस लायक बने तब
पवन सोम,
मशवरा नहीं करते हैं।
अपनी बात रखें।
बस बस
ये देश,
नहीं,
बस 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 बस, अब
ये देश जो है
गलत है,
नहीं अलाउ करूंगी,
ऐसे नहीं चलेगा,
बिल्कुल गलत है आपकी
अब नहीं अलाउ करूंगी, प्लीज
ना ये प्रदेश आगे
बात।
प्लीज प्लीज
चलेगा।
आपने मिलें बेची,
आपकी सारी
प्लीज, मेरे पास
ग्यारह
व्यवस्थाएं
वक्त की कमी है, प्लीज
हजार करोड़ की देनदारी
ध्वस्त हो चुकी हैं।
प्लीज, मैं इस तरह से मैं, मैं इस तरह से आप लोगों को टाइम वेस्ट करने नहीं दे सकती।
आप लोगों पर अदालत के माध्यम से दर्ज हुई है।
प्लीज देवेंद्र प्रमुख, प्लीज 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 प्लीज
ये सारे प्रदेश की जनता जानती है, आप किसी पर उंगली नहीं उठा सकते।
इन्हीं को बोलने का दे दीजिए, ये अपना भापू चलाएंगे और किसी को बोलने नहीं देंगे।
प्लीज, नहीं प्लीज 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 एक minute,
मैं क्लियर कर रहा हूं तर्क के साथ।
इनको भापू दे दीजिए,
please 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 Devendra ji,
Shweta ji, आप निकाल कर देखिए
इनको दे दीजिए भापू।
Devendra ji please, मैं टाइम वेस्ट करने नहीं दूंगी।
कि 2007 और 12 की सरकार में किस तरीके से मिलों का निजीकरण हुआ, किस
अहंकारी रूप हमने गृह मंत्री जी का भी देखा लोकसभा में।
अनिल मिश्रा जी
हमने, हमने
तरीके से noida की जमीन का
बस हो गया, हो गया, हो
भारत के गृह मंत्री का
बंटाधार किया गया,
गया, हो गया।
वो अहंकारी रूप देखा जिसने देश में अशांति और अराजकता फैला दी और बेकसूर लोग उत्तर प्रदेश में मारे गए।
किसानों के पैसे को हजम करने का काम किया इन दोनों सरकारों ने। 2007 से लेकर और 2017 तक
ये किसकी जिम्मेदारी थी? ये प्रदेश की कानून
मैं
इन लोगों ने
व्यवस्था की जिम्मेदारी थी,
पूछ लूं,
मिलकर किसानों को और इस देश की औद्योगिक औद्योगिक राजनीति noida को जहां से हम डिबेट कर रहे हैं,
ये प्रदेश के मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी थी, ये देश के गृह मंत्री की जिम्मेदारी थी। डबल इंजन की सरकार चल रही है प्रदेश में और देश में, और ये डबल इंजन
बहुत ही
मिलकर लूटा है,
धुआं दे रहा है।
सर, बहुत ही बहुत ही बुरा
मिलकर
आपकी
लग रहा है सर,
खाया है। और
सरकारें फेल हैं।
बहुत ही बुरा लग रहा है
इन सब की मां
प्रदेश की
ऑन एयर
कांग्रेस पार्टी ने इस देश
जनता आपसे त्राही त्राही कर रही है।
सर, बहुत ही बुरा लग रहा है।
को लूट कर खाया,
धीरे
धर्मवीर
उसके
धीरे धीरे
चौधरी,
दामाद ने, उसके
धीरे ये देश की जनता
धर्मवीर चौधरी,
दामाद ने पूरे
आपको टाटा बाय बाय कर रही
देवेंद्र
हरियाणा को लूट लिया
है।
प्रमुख, प्लीज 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 देवेंद्र प्रमुख, प्लीज प्लीज, आप क्या खाकर बैठे हैं सर?
और पूरे हरियाणा का पैसा स्विस बैंकों में भेजा है। ये तर्क के साथ बोल रहा हूं मैं, ये मुद्दे के साथ बता रहा हूं मैं, ये देश की जनता सुन रही है।
सर क्या आप किसको एड्रेस कर रहे हैं?
ये बताना बहुत जरूरी है कि ये लोग सवाल उठाने लायक नहीं है, ये
आप किसको एड्रेस कर रहे हैं? आप किसको एड्रेस कर रहे हैं
अपनी
सवाल
देवेंद्र प्रमुख?
पार्टी को,
उठाने लायक
प्लीज
अपनी पार्टी को कर रहे हैं, अपनी पार्टी को कर रहे हैं।
नहीं है।
प्लीज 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 प्लीज, किसको एड्रेस कर रहे हैं देवेंद्र प्रमुख?
मैं उनको कर रहा हूं जिन पर देनदारी है, जिनकी जिम्मेदारी है।
किसको, किसको? जनता समझ पा रही है क्या?
सपा, बसपा, कांग्रेस
कर पाऊँगा इसमें।
मैं कंडेम करती हूँ सर, मैं मैं कंडेम करती हूँ, इस तरह का एटीट्यूड नहीं चलेगा, प्लीज।
जो है, ये मिलकर जो देश के साथ दिया है, ये क्वेश्चन उठाने लायक ही नहीं है, नहीं है।
नहीं, लायक नहीं है क्या? आप कैसे डिसाइड करेंगे कोई क्वेश्चन ना उठाए? यही तो दमन करना, दमनकारी नीति है आपकी, दमनकारी नीति है।
डिबेट करिए, विशेषज्ञ उठाए, देश का आम नागरिक उठाए,
कल आप मुझे
नहीं,
इस देश का ईमानदार
बोलिएगा कि
ये विपक्ष को नहीं
नागरिक
क्वेश्चन मत
बोलने
उठाए,
उठाइए,
देंगे,
उसका
क्या बात कर रहे हैं आप?
ये विपक्ष को नहीं बोलने
हक है, आम आदमी
हो गया,
देंगे,
उठाए, उसका
हो गया,
ये भारत के
हक है,
हो गया,
लोकतंत्र को खत्म कर
एक बात एड ऑन करना चाहता
लेकिन चोर
देंगे।
हूँ
हो गया,
उठाए
ये भारत के
इसमें पूरे में।
ये हक नहीं है
हो
लोकतंत्र में इनकी कोई आस्था
किसी को,
गया, बस
नहीं है,
नहीं है।
बस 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 बस,
बाबा साहब के संविधान में इनकी कोई आस्था नहीं है।
बाबा साहब के संविधान को आप
ये ये
हो गया।
लोगों ने खराब किया है,
देवेंद्र प्रमुख और धर्मवीर चौधरी
लोकतांत्रिक लोग नहीं है,
हमने सम्मान
प्लीज
ये दो लोगों की पार्टी
दिया है,
प्लीज
है,
चौधरी साहब टाइम
बाबा साहब को दिया
please
ये गुरु चेले
है,
निकल जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं है।
की पार्टी है, ये गुरु चेले देश
हमने, हमने बाबा
please,
को बर्बाद कर देंगे।
महात्मा गांधी को दिया, Sardar
no, I am not taking this, I am not
चौधरी साहब टाइम
Patel को
taking this.
निकल जाए।
दिया, नेताजी सुभाष चंद्र
Please mic down कीजिए, प्लीज
चौधरी साहब
बोस को दिया, और
माइक डाउन कीजिए, प्लीज माइक डाउन
प्रमुख साहब,
जितनी, जितनी भी हस्तियाँ देश की थी उन सबको दिया।
कीजिए। मैं पीसीआर से कहूँगी प्लीज माइक डाउन कीजिए।
प्रमुख साहब एक मिनट, हाँ
I will not continue, I will not continue.
जी, इसमें एक बात, इसमें एक बात एड ऑन,
ये कि, किस तरीके से डिबेट कर रहे हैं सर? बोल रही हूं कि मेरे पास वक्त की कमी है,
मुद्दा आएगा
श्वेता जी एक बात एड ऑन करना
बस।
तो जवाब भी तो होगा।
चाहूँगा।
ये कौन सा जवाब दे रहे हैं?
मुद्दा ये क्यों उठाते हैं, ये,
जलेबी की तरह जवाब दे रहे हैं, जिस पर बात हो रही है
प्रमुख साहब इसमें
ये है इस लायक क्या?
उस पर बात ही नहीं हो रही है, घुमाए जा रहे
गाय
मैं क्लियर
हैं।
गोबर
कर रहा हूं।
बस
पाकिस्तान हिंदुस्तान मुसलमान, इन्हीं बस इनकी बहस अटक गई है।
बस बस, हो गया।
अरे अभी तो फंस रहे हो आप, मैं तो
सुई वहीं अटकी हुई है आपकी,
अनिल मिश्रा जी,
आपसे ग्यारह हजार करोड़ का हिसाब मांग रहा हूं।
सुई वहीं अटकी हुई है आपकी।
माइक
अरे देश में है
आपके
डाउन है सर,
पैसा, अरे
पास कोई मुद्दा नहीं है,
माइक डाउन है,
देश में है पैसा।
आपका कोई मुद्दा नहीं है आपके
माइक डाउन है, आवाज
धर्मवीर जी
पास में।
नहीं जा रही है, माइक डाउन है, बहुत खराब लगेगा, लिपसिंग करते नजर आएँगे।
बताओ, या पाकिस्तान का हिसाब का, पाकिस्तान की बात का हिसाब ही है।
बस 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 देवेंद्र प्रमुख, बस बस।
यहाँ पैसा चाहिए, ग्यारह हजार करोड़ का हिसाब चाहिए आप लोगों से। और समाजवादी पार्टी से भी हिसाब चाहिए कि pension घोटाले में सीधे माननीय मुख्यमंत्री उनके जो रहे हैं उनका नाम दर्ज है, उनका नाम दर्ज
I said no, I said no, no. Devendra Pramukh please, मुझे मजबूर मत कीजिए, मुझे मजबूर मत कीजिए, मुझे मजबूर मत कीजिए,
श्वेता जी,
है, ये सवाल चाहिए।
मुझे मजबूर मत कीजिए। नहीं प्लीज, अभी मैं किसी, मैं,
श्वेता जी,
और वाड्रा जी, प्रियंका जी चिल्ला रही है किसान किसान, उनके पति इस देश को लूटकर विदेशों में भर दिया माल का हिसाब चाहिए, तब ये देश आपको बोलने देगा, तब ये देश आपको बात करने देगा, तब आप बात करने लायक होंगे।
मैं किसी से कोई, देवेंद्र जी प्लीज, देवेंद्र जी प्लीज, प्लीज, क्या बात कर रहे हैं? मैं कंटिन्यू नहीं करूँगी, मैं अब वाकई में कह रही हूं, मैं कंटिन्यू नहीं करूँगी। ये क्या यहाँ, यहाँ, यहाँ आप राजनेता बनके नारे लगा रहे हैं? शर्म आनी चाहिए सर आपको, आपने कितना टाइम खराब कर दिया,
तर्क के साथ बोल रहा हूं मैं,
शर्म आनी चाहिए आपको, शर्म
शर्म आनी चाहिए।
तर्क के साथ बोल रहा हूं।
आनी चाहिए आपको,
शर्म वो
सत्ता पक्ष में बैठे
शर्म आनी चाहिए।
करेगा जो शर्म के लायक
हैं और इस तरह से बिहेव कर रहे हैं।
आप एंकर की भी बात नहीं सुन रहे हैं, शर्म आनी चाहिए
है।
You don't know how to behave in debates.
आपको, तो शुभ शर्म आनी चाहिए आपको। डिबेट को भी आप बर्बाद कर रहे हैं।
हो गया बस धर्मवीर जी, मैं बैठी हूं यहां पर, मैं क्लोजिंग कमेंट अब चाहूँगी, मेरे पास वक्त की कमी है, माफ कीजिएगा, नहीं आऊँगी किसी पार्टियों के पास। पवन सोम, पहले मैं आपसे क्लोजिंग कमेंट लूँगी। क्या सर मूड खराब कर देते हैं, बहस होने नहीं देते, चर्चा नहीं होने, यही सारी पार्टियाँ कर रही हैं कि चर्चा ही मत करो किसी चीज पे, हम जो कर रहे तानाशाही वो होते ही रहे, चर्चा हो ही ना देश में।
जी इसमें इसमें
पवन सोम जी, ये जो बार बार चेक एंड बैलेंस की बात हो रही है, अगर देख रहे एटीट्यूड देखा सर, हम पहले लागू कर दे फिर आप लोग उसमें उंगली घुसाइएगा कि कहां गलती है कहां, पहले नहीं सुनेंगे ये लोग।
जी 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 जी
सर कहीं ना कहीं कमिश्नरी तो एक बेहतरी के लिए लागू हो रही है ना, तो ये बेहतरी कैसे होगा जब तक पुलिस रिफॉर्म नहीं होगा अगर, और जब तक ये जो मनोदशा चेंज नहीं होगी, तो सिर्फ क्या रैंक बदल देने से और कमिश्नरी सिस्टम कह देने से हो जाएगा वो सिस्टम लागू?
करेक्ट। इसमें जी
क्लोजिंग कमेंट सर।
असल में श्वेता जी इसमें ना एक छोटी सी बात ही छुपी है कि जिस समय हम इस कमिश्नरी सिस्टम को लागू करते हैं और लागू करते समय जब आप नीचे के उसमें अधिकारी, जैसे चार अधिकारियों का उसमें प्रोविजन है, तो उन अधिकारियों के आने से जो वर्किंग जो उनके जो अपनी कार्य करने की जो अक्षमता है लोगों की और जितने भी वहाँ पर पुलिस पर्सनल हैं वो थोड़ी सी बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि मॉनिटरिंग मॉनिटरिंग पर्पज से वहाँ पर चार अधिकारी हैं। उन चार अधिकारी सपोज़ करो ये नोएडा की बात करते हैं, नोएडा को हम लोग चार भागों में बांट देते हैं, हर एक जोन में जो है एक एसपी स्तर का अधिकारी है, है?
जोन में बढ़ जाएगा सर। हाँ,
तो वहाँ का जितना भी पुलिस का पूरा का पूरा असला है, पूरा पूरा का पूरा महकमा है, वो काम कर रहा है, लेकिन एक आदमी उसका उसके लिए जवाबदेह है। ऐसे करके चार, क्योंकि अभी तक जो एसएसपी थे, एसएसपी पूरे नोएडा को संभालते हैं। आप सोचिए कि एक आदमी पूरी पूरी उसको संभाल रहा है।
संभालते थे जी हाँ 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 हाँ, तो कहीं ना कहीं डाइवर्ट हो जाएँगे कि सब सबके पास काम आ गया, अब वो शायद उनके पास काम का प्रेशर कम हो, उन
इस correct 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 और जवाबदेही हो सकती है इसमें, हम किसी को रेस्पॉन्सिबल कह सकते हैं कि साहब आपकी ये जवाबदेही है, आपको ये काम करना पड़ेगा। तो वहाँ हम लोग देखें तो ये पुलिस रिफॉर्म जो है उसके साथ साथ जो है ये कमिश्नर सिस्टम लागू होना चाहिए और इसको ट्रायल में लेके आना चाहिए अभी।
तभी छवि बदलेगी, तभी छवि बदल पाएगी।
Correct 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 good.
देखिए मैं यहाँ श्वेता जी एक बात बताऊँ, पवन सोन जी ऐसा नहीं है कि सीनियर ऑफिसर, बहुत सारे ऐसे पुलिस कमिश्नरेट रहे हैं
Anil Mishra ji, closing comment.
हाँ जी,
इसी इंडिया में, साउथ के स्टेट में, जहाँ एसपी रैंक का ही पुलिस कमिश्नर है, वो ऐसे छोटे छोटे जिलों में, और ये कोई सब डिवीजन नहीं हो जाएगा।
करेक्ट करेक्ट।
जैसे आप कह रहे हैं कि एडीजी रैंक का हो जाएगा, बाकी चार एसपी, वो तो अभी भी है SP city, SP R A, SP traffic, वो वैसे ही बना रहेगा व्यवस्था, केवल उनके कुछ जो है कोर्ट वर्क करने का एक हो जाएगा। हमें ये नहीं छोटे छोटे बातों पे पहले डीएम को बुला लो, पहले मजिस्ट्रेट को बुलाओ, तब लॉ एंड ऑर्डर, तो ऐसा नहीं है, कहते हैं कि उससे कोई
नहीं, मैं वही कह रहा था कि जहाँ आप
चलिए अनिल मिश्रा जी, शॉर्ट
ऐसा
जी
में चाहूँगी
चेंज नहीं है।
जी जी।
एक क्लोजिंग कमेंट कि आखिरकार किन चीजों के साथ लागू हो तो ये ज्यादा बेहतर हो और छवि बदल जाएगी। शॉर्ट।
नहीं, जब सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहूँगा, जब समाज हित में, देश हित में, प्रदेश हित में कोई भी सरकार हो, कोई भी पार्टी हो, अगर कोई बात आती है तो मुझे लगता है सभी पार्टियों को उसमें मिलकर राय मशविरा करके और कहीं उस पर आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि इसमें किसी का हित हित नहीं है, समाज का हित है, कमिश्नरी प्रणाली हो या किसी प्रकार की। लेकिन क्या सीन देखने को मिल रही है आप देख ही रही हैं। दूसरा मैं फिर से यही कहना चाहूंगा कि अगर कमिश्नरी प्रणाली आ रही है निश्चित रूप से स्वागत योग्य है, लेकिन कमिश्नरी प्रणाली कल हमारे लिए एक सरदर्द न हो जाए, हमें बढ़े हुए कदम को वापस न लेना पड़े, इसके लिए हमें बहुत सचेत होकर उसकी सारे कमजोरियों को, जिसके उदाहरण हमारे देश में कई हैं, गुड़गांव से लेकर महाराष्ट्र, बेंगलोर से, उनको देखते हुए आगे बढ़े, जिससे ये हमेशा के लिए एक स्थायी रूप ले सके।
लूपहोल्स को देखते हुए जी चलिए, तो उन सब चीज को देखकर खत्म करना होगा। चलिए इसी पॉजिटिव नोट के साथ चर्चा को यहीं समाप्त करूँगी। तमाम गेस्ट हमारे साथ जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी नमस्कार।
पॉजिटिव नोट यही है जो अनिल मिश्रा जी ने कहा कि कमिश्नर सिस्टम जो है अगर पायलट प्रोजेक्ट के तहत लागू हो रहा है तो इसका स्वागत करना चाहिए, लेकिन जो लूपहोल्स है, जो कमियाँ हैं, जो पुलिस रिफॉर्म्स की बात होती है, अगर इन चीजों पर, इन पहलुओं पर भी गौर कर लिया जाएगा तो जो बेहतरी के लिए इस सिस्टम को लागू किया जा रहा है वो सिस्टम उतने बेहतर तरीके से फिर काम कर पाएगी। और पायलट प्रोजेक्ट के तहत जो ये लागू किया जाएगा उसके बाद अलग अलग जिलों में भी इसे लागू किया जा सकेगा, या जिस तरीके से, जिस सोच से आगे बढ़ रही है सरकार, वो सोच वहाँ पर कामयाब हो जाएगी। इसी पॉजिटिव नोट के साथ मेरे साथ चर्चा में बस इतना ही। आप देखते रहिए आर नाइन टीवी, सिर्फ खबर के लिए।